Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो that जैसे ही चैनल पर न्यू स्टोरी अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप इंजॉय कर सके without interruption, seamless listening experience. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
रात के लगभग साढ़े ग्यारह बजे थे। सारा शहर खामोशी की गोद में सो रहा था। बाजार में इक्का दुक्का पान की दुकानें खुली हुई थी। शायद पान वालों को उन ग्राहकों का इंतजार था जो नाइट शो देखकर लौटते वक्त पान खरीदा करते हैं। कभी कभी एक आधा ट्रक सन्नाटे का सीना चीरता सुनसान सड़कों पर दौड़ता नजर आ जाता था। सर्दी बहुत ज्यादा पड़ रही थी। ये सर्दी ही की वजह थी जिसके चलते शहर इतनी जल्दी सन्नाटे के आगोश में चला गया था, वरना गर्मियों में आमतौर पर शहर के सारे रास्तों पर चहल पहल रहती है। मगर इस वक्त ये आलम था कि शहर के मशहूर सेठ अग्रवाल की कोठी शहर के सबसे पौश इलाके में स्थित होने के बावजूद कुछ संदिग्ध आदमियों को अपने अंदर दाखिल होने से नहीं रोक सकी। वे दोनों एक छोटी सी खूबसूरत कार में बैठकर आए थे, जिसे वो सड़क के दूसरे किनारे पर छोड़कर कोठी की दीवार से आ लगे थे। इस दीवार के करीब बहुत ज्यादा अंधेरा था। इन दोनों ने चूंकि काले कपड़े पहन रखे थे, इसलिए वो इस अंधेरे में इस तरह गुम हो गए थे जैसे दूध में पानी। इनमें एक जमीन पर उकड़ू बैठ गया और दूसरा उसके कंधे पर चढ़कर खड़ा हो गया। इसके बाद बैठा हुआ आदमी धीरे धीरे उठने लगा। ऊपर वाले ने बारह तेरह फुट ऊंचे रोशनदान में हाथ डालकर उसे मजबूती से पकड़ लिया। दूसरे पल वो रोशनदान के ऊपर था। उसने रोशनदान का शीशा उठाकर अंदर झांका। कमरे में नीले रंग की धुंधली रोशनी वाला बल्ब जल रहा था। शायद उस शख्स की किस्मत अच्छी थी कि उसे ठीक रोशनदान के नीचे लगी हुई एक ऊंची मेज मिल गई। वो धीरे से उसके ऊपर उतर गया। अब बाहर एक आदमी रह गया था। वो धीरे धीरे रेंगता हुआ मेन गेट के करीब पहुंचा। मेन गेट पर भी एक बल्ब जल रहा था। यहाँ उसकी रोशनी में उसका छिपना मुश्किल था, इसलिए वो बीच सड़क पर आ खड़ा हुआ। उसने अपने ओवरकोट के कॉलर कानों से ऊंचे कर रखे थे और उसका हैट चेहरे पर इस तरह झुका हुआ था कि उसका चेहरा अंधेरे में छिप कर रह गया था। थोड़ी देर के बाद दरवाजे पर जरा सी आहट हुई और बाहर खड़ा हुआ आदमी इधर उधर देखकर तेजी से चलता हुआ मेन गेट के करीब आया। मेन गेट खुला और वो भी देखते ही देखते कोठी के अंदर था।
दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े अंधेरे में छिपते छिपाते धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे। चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। एक जगह उन्हें ऊपर की मंजिल में किसी कमरे के दरवाजे के धुंधले शीशों में रोशनी दिखाई दी। ये अंदाजा लगाने के लिए कि वो इस वक्त कहाँ है, उन्होंने टॉर्च जलाई। ये बहुत बड़ा हॉल था जिसमें बेशुमार सोफे पड़े हुए थे। दीवारों पर बड़ी बड़ी तस्वीरें थीं और फर्श पर कीमती कालीन। ऊपर जाने के लिए एक तरफ संगमरमर के जीने थे। हॉल में सन्नाटा था। वे दोनों धीरे धीरे जीनों पर चढ़ने लगे। उन्होंने उस कमरे में झांक कर देखा जिसके दरवाजों के शीशों से रोशनी छन रही थी। कमरे का दरवाजा अध खुला था। उनमें से एक ने दरवाजे को धीरे से खोला। सेठ अग्रवाल दीवार की तरफ मुंह किए बैठा कुछ लिख रहा था। वे दोनों इतने आहिस्ता आहिस्ता से कमरे में पहुंचे कि सेठ अग्रवाल को खबर तक नहीं हुई। सेठ जी, एक ने धीरे से कहा। सेठ अग्रवाल चौंक कर मुड़ा। उसने कुछ कहने के लिए होंठ हिलाए ही थे कि एक ने रिवॉल्वर निकाल लिया। मुंह से आवाज ना निकले, रिवॉल्वर वाले ने धमकाते हुए कहा। सेठ अग्रवाल के चेहरे का रंग उड़ गया, लेकिन वो दिल कड़ा करके बोला, तुम कौन हो और क्या चाहते हो? डरो नहीं, अगर खामोशी से बैठे रहे तो हम तुम्हें कत्ल नहीं करेंगे, दूसरे ने कहा। तुम लोगों ने यहां आकर गलती की, सेठ अग्रवाल ने कहा। यहां तुम्हें कुछ ज्यादा नहीं मिल सकेगा। मैं सब कुछ बैंक में रखता हूं। दोनों हंसने लगे। हम लोग मामूली चोर या डाकू नहीं, दूसरा आदमी बोला। फिर उसने अपने साथी की तरफ मुड़कर कहा, तुम यहीं ठहरो। वो एक छोटे से दरवाजे की तरफ बढ़ा। उधर कहाँ जाते हो? अग्रवाल ने कहा। वो मेरे सोने का कमरा है और वहीं तुमने अपनी तिजोरी रख छोड़ी है, दूसरे ने कहा। लेकिन उसकी कुंजी नीचे है, अग्रवाल बोला। मुझे कुंजी नहीं चाहिए, दूसरे ने कहा और दरवाजा खोलकर कमरे में चला गया। एक आदमी रिवॉल्वर लिए हुए सेठ अग्रवाल के पास खड़ा रहा। सेठ अग्रवाल ने कई बार उसे धोखा देकर उठने की कोशिश की, लेकिन हर बार पिस्तौल की नाल उसकी कनपटी से टकराई। देखो सेठ साहब, अगर तुमने ज्यादा गड़बड़ की तो तुम्हें यहीं खत्म कर दिया जाएगा। तुम ये ना समझना कि ये सिर्फ धमकी है। ये रिवॉल्वर बगैर आवाज बगैर आवाज का है। किसी को कानों कान खबर नहीं होगी और हम तुम्हें मारकर चलते बनेंगे।
वो तो ठीक है, लेकिन तुम लोग बेकार ही झक मार रहे हो, सेठ अग्रवाल ने कहा। तिजोरी में दो तीन हजार से ज्यादा नहीं मिल सकेगा। खैर, ये हमारा अपना सौदा है, तुम्हें इससे क्या? सेठ अग्रवाल खामोश हो गया, लेकिन उसकी आंखें अपने सोने के कमरे के दरवाजे की तरफ लगी हुई थी। घंटा घर की घड़ी ने बारह बजाए। दूसरा आदमी अभी तक अग्रवाल के सोने के कमरे में ही था। सड़क पर नाइट शो देखकर लौटने वालों का आना जाना शुरू हो गया था। थोड़ी देर के बाद दूसरा आदमी कमरे से निकल आया। कहिए उस्ताद, क्या रहा? पहला आदमी बोला। ठीक है, दूसरे ने कहा, लाओ पिस्तौल अब मुझे दो और तुम सेठ जी को कुर्सी से बांध दो और उनके मुंह में कपड़ा ठूस दो ताकि ये हमारे जाते ही शोर न मचाना शुरू कर दें। पहले आदमी ने दूसरे के हाथ में पिस्तौल दे दिया और खुद रेशम की पतली डोर से सेठ अग्रवाल को कुर्सी में जकड़ने लगा। मेरे मुंह में कपड़ा मत ठूसो, मैं वादा करता हूं कि नहीं चीखूंगा, सेठ अग्रवाल ने कहा। सेठ जी, अगर तुम इतने ही ईमानदार होते तो हमें तकलीफ करने की जरूरत ही नहीं होती, दूसरे आदमी ने कहा। पहले आदमी ने उसके मुंह में कपड़ा ठूस दिया। दोनों अभी हॉल में पहुंचे ही थे कि बचाओ बचाओ, दौड़ो दौड़ो की आवाजें आनी शुरू हो गई। शायद अग्रवाल ने किसी तरह से अपने मुंह से कपड़ा निकाल लिया था और अब वो चीख रहा था। अचानक ऐसा लगा कि अंधेरे में दो तीन आदमी दौड़ते हुए आए। शायद सेठ जी कमरे से आवाज आ रही थी। एक आवाज सुनाई दी, हाँ चलो ऊपर चलें। दूसरी आवाज आई और जीने पर कदमों की आहट मालूम होने लगी। उस्ताद, अब क्या किया जाए? एक ने कहा। चलो जल्दी करो, मेन गेट की तरफ। मगर शायद बाहर भी आदमी जमा हो गए हैं। डरो नहीं, आगे बढ़ो, मैं सब ठीक कर लूंगा। दोनों तेजी से मेन गेट पर पहुंचे जो अंदर से बंद था। बाहर भी शोर सुनाई दे रहा था। शायद लोग दरवाजा खुलने का इंतजार कर रहे हैं। उस्ताद ने दरवाजे पर पहुंचकर चीखना शुरू कर दिया, हाय मार डाला, मार डाला, बचाओ बचाओ। लोग बाहर से दरवाजा पीटने लगे। उस्ताद ने चीखते हुए दरवाजा खोल दिया। अब पहले आदमी ने भी अपने उस्ताद की ही तरह चीखना शुरू कर दिया। लोग क्या है क्या है कहते हुए अंदर घुसने लगे और ये दोनों बचाओ बचाओ चीखते हुए बाहर निकल गए। सड़क के दूसरे किनारे पर पहुंचकर दोनों कार में बैठ गए। अरे वो कार में बैठ गए, पकड़ो पकड़ो, वही तो हैं। सेठ अग्रवाल ऊपर की खिड़की से सिर निकाले चीख रहा था।
जैसे ही लोग कार की तरफ झपटे, उस्ताद ने नोटों का बंडल खोलकर भीड़ में फेंक दिया। फिजा में सैकड़ों नोट उड़ रहे थे। भीड़ नोटों पर टूट पड़ी और कार, जो अब स्टार्ट हो चुकी थी, थोड़ी देर में नजरों से गायब हो गई। दूसरे दिन सुबह जब सार्जेंट हमीद और इंस्पेक्टर फरीदी सैर के लिए जाने की तैयारी कर रहे थे, नौकर ने सब इंस्पेक्टर जगदीश का विजिटिंग कार्ड लाकर दिया। मुझे अफसोस है इंस्पेक्टर साहब कि मैं बेवक्त आ गया, जगदीश ने अंदर आकर कहा। आओ आओ भी, कोई बात नहीं, फरीदी ने मुस्कुराकर कहा। खैरियत तो है, आप कुछ परेशान से नजर आ रहे हैं, हमीद ने कहा। खैरियत कहाँ हमीद भाई, जगदीश ने बैठते हुए कहा। इंस्पेक्टर साहब की मेहरबानी से मेरे अफसर मुझे बहुत ज्यादा काबिल समझने लगे हैं और यही चीज मेरे लिए परेशानी का कारण बन गई है। फरीदी हंसने लगा। आखिर कहो तो क्या बात है, फरीदी ने कहा। क्या बताऊं, रात एक अजीबो गरीब वारदात हो गई जिनकी छानबीन का जिम्मा मुझको दिया गया है और मैं जो कुछ हूं वो मैं ही बेहतर जानता हूं। अभी मुझ में इतनी काबिलियत भी नहीं है कि किसी मामूली चोरी का सुराग लगा सकूं। खैर चलो आगे कहो। कल रात सेठ अग्रवाल के यहाँ दो आदमी घुस आए। उनमें से एक सेठ अग्रवाल के सिर पर पिस्तौल ताने खड़ा रहा और दूसरा उनके सोने के कमरे में घुस गया जहां तिजोरी रखी हुई थी। कुछ देर बाद वहां से वापस आ गया। दोनों ने अग्रवाल को कुर्सी में जकड़कर उनके मुंह में कपड़ा ठूस दिया। वे दोनों कमरे से निकलकर थोड़ी ही दूर गए होंगे कि अग्रवाल ने मुंह से किसी तरह कपड़ा निकाल लिया और चीखने लगा। उस वक्त साढ़े बारह बजे होंगे। नाइट शो खत्म हुए थे, इसलिए सड़क पर भी काफी भीड़ भाड़ हो गई थी। अग्रवाल के चीखने पर एक तरफ तो उनके घर वाले जाग गए और दूसरी तरफ सड़क पर उनके मेन गेट पर काफी भीड़ लग गई। दोनों आदमियों ने जब ये देखा तो वे भी चोर चोर चिल्लाते हुए दरवाजे की तरफ भागे। उसी हालत में उन्होंने मेन गेट खोला और बाहर निकल गए। बाहर निकलते वक्त उन्होंने चीखना शुरू कर दिया, अरे मार डाला, अरे मार डाला। लोग समझे कि शायद वो भी इसी कोठी के रहने वाले हैं, लेकिन अग्रवाल के चिल्लाने पर उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ और वे बदमाशों की कार की तरफ बढ़े ही थे कि उन दोनों ने पांच छह हजार रुपयों के नोट भीड़ की तरफ फेंक दिए। लोग नोटों पर टूट पड़े और वे दोनों कार स्टार्ट करके चलते बने।
भाई बहुत खूब, फरीदी हंसते हुए बोला। वे चाहे जो भी रहे हों, लेकिन मैं उनकी चालाकी की दाद दिए बगैर नहीं रह सकता। भाई कमाल कर दिया। यही नहीं, और सुनिए, जगदीश ने कहा। उधर वे लोग फरार हुए और इधर किसी ने पीछे से अग्रवाल पर पिस्तौल से हमला कर दिया। फायर घर के अंदर से हुआ था। गोली दाएं बाजू को छेद गई। खैरियत ये हुई कि हड्डी पर कोई चोट नहीं आई। वे इस वक्त अस्पताल में हैं। तो ये फायर उन दोनों के फरार हो जाने के बाद हुआ था? जी हाँ। अच्छा, तिजोरी तो बिल्कुल साफ हो गई होगी सेठ साहब की। यही तो अचंभे की बात है कि उन लोगों ने तिजोरी को हाथ भी नहीं लगाया। क्या मतलब? सेठ अग्रवाल का बयान है कि तिजोरी की सारी चीजें ज्यों की त्यों मौजूद हैं और कमरे से कोई और चीज भी चोरी नहीं हुई। तब तो ये केस वाकई दिलचस्प मालूम होता है। बहुत दिलचस्प, जगदीश ने कहा। खैर भाई, अब तो चाय का वक्त भी हो गया, फरीदी ने कहा। हमीद, चाय मंगवाओ। और फिर तुमने क्या किया? फरीदी ने जगदीश से पूछा। करता ही क्या, मुझे आता ही क्या है। जबरदस्ती लोगों पर रौब डालने के लिए लेंस से मुजरिम की उंगलियों के निशान तलाश करता रहा। दो चार उल्टे सीधे सवाल सेठ साहब के घर वालों से किए, खुद सेठ का बयान लिया और बस। खैर कोई परेशानी की बात नहीं, काम करने से ही आता है, फरीदी ने कहा। वो तो मैं भी समझता हूं, मगर। ओ मगर क्या, सब ठीक हो जाएगा, फरीदी ने कहा। लो चाय पियो, शायद तुम रात भी जागे हो, नाश्ता करके यहीं सो रहो। और अब तो तुम अपने एरिया के अफसर इंचार्ज हो, तुम्हें इतनी मेहनत नहीं करनी चाहिए। इतनी जल्दी डी एस पी या एस पी बनने के ख्वाब नहीं देखो। अगर आप इसी तरह मुझ पर मेहरबान रहे तो उस दिन को भी दूर नहीं समझता, जगदीश ने कहा। जगदीश साहब, आप बेकार की गलतफहमी में पड़े हुए हैं, हमीद ने कहा। जो शख्स खुद आज तक चीफ इंस्पेक्टर ना हो सका वो किसी को क्या तरक्की दिला सकेगा? शायद तुम ये इसलिए कह रहे हो कि आज तक तुम सार्जेंट ही रहे, जगदीश ने जवाब दिया। हमीद, तुम आज ही इंस्पेक्टर हो सकते हो, लेकिन ये समझ लो कि फिर हम तुम एक जगह नहीं रह सकेंगे, फरीदी ने कहा। अच्छा ये बताओ, तुम्हें इंस्पेक्टरी प्यारी है या फरीदी? अब मैं क्या कहूं, खुद ही समझ लीजिए। ये तो आप जानते ही हैं कि मैं आपकी हर वक्त चापलूसी करता रहता हूं। फरीदी और जगदीश हंसने लगे। अच्छा तो फिर इंस्पेक्टर बनवा ही दिया जाए। नहीं, माफ कीजिए, रात में जो तीन चार घंटे सो लेता हूं उससे भी जाऊंगा। खुदा महफूज रखे हर बला से।
यहाँ आते वक्त जगदीश रास्ते भर ये सोचता आया था कि फरीदी ऐसा अजीबो गरीब केस सुनकर उछल पड़ेगा, वारदात के बारे में सवालों की बौछार कर देगा, कुछ देर तक नाक भौं पर जोर देगा और फिर उठकर टहलेगा। लेकिन इन सब बातों के उलट उस वक्त फरीदी का रवैया देखकर उसे काफी हैरत हुई। असली टॉपिक छोड़कर वो न जाने कहाँ के बखेड़े निकाल बैठा था और अब हमीद और फरीदी में बिल्कुल निजी किस्म की बातें छिड़ गई थी। फरीदी उसे चिढ़ा रहा था और वो झल्ला झल्ला कर जवाब दे रहा था। जगदीश ने फिर असली टॉपिक की तरफ आने की कोशिश की। एक बात मेरी समझ में नहीं आती, जगदीश ने चाय की प्याली रखते हुए कहा, आखिर मुजरिम आए किस मकसद से थे? क्या उन्होंने सिर्फ इसलिए इतना बड़ा खतरा मोल लिया था कि मकान में सिर्फ टहल कर वापस चले जाएं? इतनी मामूली सी बात भी आपकी समझ में नहीं आई, हमीद ने कहा। असली मकसद सेठ अग्रवाल को कत्ल करना था। मुजरिम यकीनन दो से ज्यादा रहे होंगे। दो ने भाग दौड़कर लोगों का ध्यान अपनी तरफ लगाया और तीसरे ने सेठ पर गोली चलाई और इसी हंगामे में वो भी निकल भागा। फरीदी मुस्कुराने लगा। क्या बचपने की बातें कर रहे हो? फरीदी फरीदी ने सिगार का कश लेकर कहा। अगर कत्ल ही करना था तो इतना शोर मचाने की क्या जरूरत थी? वे दोनों गला घोट कर भी उसे मार सकते थे। वे लोग जो इतनी चालाकी से निकल भागे हों, इतना टेढ़ा प्लान नहीं बना सकते। ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, जगदीश जल, जल्दी से बोला। हैरान करने वाली बात यह है कि इतने चालाक आदमियों ने सेठ को इतना ढीला क्यों बांधा कि उनके जाते ही वो चीखने लगा। जो लोग इतने चालाक हों कि पीछा करने वालों से पीछा छुड़ाने के लिए उन पर नोट बरसा दें, ऐसी बेवकूफी नहीं कर सकते। वाकई ये बात भी सोचने वाली है, जगदीश ने कहा। यहाँ कौन सी ऐसी बात है जो सोचने वाली नहीं है, हमीद बोला। हाँ ये तो बताओ, फरीदी ने जगदीश से कहा, मुजरिमों ने जो नोट फेंके थे उनमें से कोई नोट तुमको मिल पाया क्या? जी हाँ, सौ रुपए का एक नोट है, जगदीश ने जेब से एक नोट निकालते हुए कहा। ये नोट एक पान वाले को मिला था जिसकी दुकान सेठ अग्रवाल की कोठी के करीब ही है। फरीदी नोट लेकर देखता रहा। इस पर इंपीरियल बैंक की मोहर पड़ी हुई है, फरीदी बोला। मेरा इरादा हो रहा है कि इस नोट को लेकर इंपीरियल बैंक जाऊं, जगदीश ने कहा। हो सकता है कि ये एक साल पहले वहां से इशू किया गया हो, इस तरह पता चलना मुश्किल है। फिर आखिर बताइए कि मैं क्या करूं, जगदीश ने कहा। धीरज धीरज, फरीदी हंसकर बोला, आखिर इतनी जल्दी क्या है? इससे भी मामूली किस्म की वारदातों में महीनों खाक छाननी पड़ती है। तुम एक ही दिन में ताजमहल क्यों बनाना चाहते हो?
अच्छा तो साहब, अब मैं जाकर सोता हूँ। ये केस मेरे बस का रोग नहीं। अगर आपने मुझे एरिया का अफसर इंचार्ज बनवाकर इस जंजाल में फंसवाया है तो आप ही इसे संभालिए। भाई, मैं तुम्हारी मदद के लिए हर वक्त तैयार हूँ, फरीदी ने कहा। लेकिन इसका क्या हल होगा? राम सिंह वाले केस की और बात थी, मामला किसी न किसी तरह निपट ही गया। यहाँ परेशानियां आ सकती हैं और फिर अगर किसी तरह भांडा फूट गया तो तुम्हारी बड़ी भद होगी। वैसे मैं तुम्हें हर किस्म की राय देने के लिए तैयार हूँ। खैर कुछ भी हो, आपकी मदद के बगैर ये गाड़ी चलती नजर नहीं आती। मैं पहले ही कह चुका हूँ कि तुम्हारी मदद जरूर करूंगा, मगर इस सिलसिले में ऐसा कोई काम नहीं कर सकता जिससे तुम्हारी उस शोहरत को धक्का लगे जो तुमने राम सिंह वाले केस में हासिल की है। अच्छा तो फिर अब मैं चलूं, जगदीश ने उठते हुए कहा। जरा इस नोट का नंबर तो मुझे लिखवा दो, फरीदी ने अलमारी पर से नोटबुक उठाते हुए कहा। जगदीश ने नोट उसके हाथ में दे दिया। नंबर लिखकर फरीदी ने वो नोट उसे फिर ये कहते हुए वापस कर दिया कि वो बैंक ना जाए वरना गड़बड़ हो जाएगी। जगदीश के चले जाने के बाद वो गहरी सोच में डूब गया। कहिए क्या ख्याल है? हमीद ने मुस्कुराकर कहा। फरीदी भी मुस्कुरा पड़ा। मेरे समझ में नहीं आता कि आखिर गोली किसने चलाई, फरीदी ने कहा। यही तो सोचने की बात है, हमीद बोला। लेकिन आखिर ये आपको सूझी क्या थी? हर बात अगर तुम्हारी समझ में आने लगे तो बात ही क्या रह गई, फरीदी ने कहा। आपने ये भी नहीं सोचा कि अगर पकड़ लिए गए तो क्या हश्र होगा? बरखुरदार, पांच हजार रुपए का खून इसलिए नहीं किया था कि पकड़ लिए जाएं। मगर ऐन वक्त पर आपको सूझी खूब, मेरे तो हाथ पैर फूल गए थे। ऐन वक्त पर नहीं सूझी, मैं इसके लिए पहले से ही तैयार होकर गया था, वरना यूं ही पांच हजार का बंडल जेब में लिए फिरने में क्या तुक है। बहरहाल खुदा का शुक्र है कि बच गए, हमीद ने कहा। और ये सारा हुल्लड़ महज तुम्हारी वजह से हुआ। मैंने तो तुमसे उसे बांधने के लिए कहकर बहुत बड़ी गलती की थी। ये काम मुझे ही करना चाहिए था, वरना वो क्या, उसका बाप भी आवाज नहीं निकाल सकता था। उसका बाप तो वाकई आवाज नहीं निकालता। लेकिन ये बताइए कि आखिर आपने ये सब किस लिए किया था? अभी नहीं, जब तक ये ना मालूम हो जाए कि अग्रवाल पर गोली किसने चलाई थी, मैं कुछ नहीं बताऊंगा।
तो इसका मतलब ये है कि मैं उस वक्त परेश, तक परेशान रहूं, हमीद ने कहा। नहीं, परेशान ना हो, सिनेमा देखाओ, फरीदी हंसकर बोला। अच्छा, यही बता दीजिए कि आपने उस तिजोरी से क्या चीज निकाली थी जिसका उसे भी पता नहीं? कमाल किया तुमने, उसे पता क्यों नहीं? वो अच्छी तरह जानता है, लेकिन बताने की हिम्मत नहीं कर सकता। चलिए, अब तो आपने और भी उलझा दिया, हमीद ने कहा। आखिर आप मुझसे ये राज क्यों छिपा रहे हैं, जबकि मैं आपका साथी भी हूं? बात दरअसल ये है कि अगर मैं तुम्हें बता दूं तो इस मामले में तुम्हारी सारी दिलचस्पी खत्म हो जाएगी और तुम अच्छी तरह काम नहीं कर सकोगे। मैं वादा करता हूं कि अपनी दिलचस्पी खत्म नहीं होने दूंगा, हमीद ने कहा। दिलचस्पी लेना या ना लेना अपने बस की बात नहीं। जितनी ज्यादा जो चीज हमारी नजरों से छुपी रहती है, उतना ही हम उसे देखने के लिए परेशान रहते हैं और उसके पता हो जाने के बाद खुद ब खुद हमारी दिलचस्पी खत्म हो जाती है। बहरहाल आप तो नहीं बताएंगे, हमीद ने कहा। इरादा तो यही है और साथ ही ये उम्मीद भी है कि तुम बुरा नहीं मानोगे। इस पर गौर करूंगा कि बुरा मानूं या नहीं, हमीद ने कहा। अच्छा, यही बता दीजिए कि आखिर आपने जगदीश से नोट का नंबर क्यों लिया है? हाँ, ये बता सकता हूँ। मुझसे एक बड़ी बेवकूफ़ी हुई, वो ये कि मैंने उन बंडलों में कुछ सौ रुपए के नोट भी रहने दिए थे। हालांकि मुझे ये नहीं करना चाहिए था। बैंक से सौ रुपए के नोट नंबर लिखे बगैर इशू नहीं किए जाते। अगर जगदीश ने इसके बारे में छानबीन शुरू कर दी तो बड़ी मुश्किल से मुश्किल आ पड़ती। मैंने परसों ही बैंक से ये रुपए मंगवाए थे। मुझे उम्मीद है कि मेरी सलाह पर अमल करते हुए वो खुद बैंक नहीं जाएगा। अगर यही बात थी तो फिर आपने वो नोट उसे वापस क्यों कर दिया? घबराओ नहीं, वो फिर मेरे पास वापस आ जाएगा, फरीदी ने कहा। वो कैसे? बहुत आसानी से। मैंने जो प्रोग्राम इस वक्त बनाया है उस पर अमल किए बगैर काम नहीं चलेगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें हिम्मत से काम लेना पड़ेगा। आप फिर गोलमाल बातें करने लगे। अच्छा तो खैर सुनो, अब हमें लगातार कई दिनों तक अलग अलग जगहों पर अपनी रात वाली हरकत दोहरानी पड़ेगी। अरे वाह, अरे वाह वाह, बस निकल गई जान, फरीदी ने कहा। इसका जिम्मा मैं लेता हूं कि तुम पकड़े नहीं जाओगे। मैं कहता हूं आखिर आपको हो क्या गया है, हमीद ने कहा। भाई तुम्हें इससे क्या बहस, अगर मेरा साथ दे सकते हो तो ठीक है, वरना मैं जबरदस्ती नहीं करूंगा। मेरी जान अजीब मुसीबत में पड़ गई है, हमीद बोला। नहीं, इसमें परेशानी की कोई बात नहीं। अगर तुम इनकार करना चाहो तो खुशी से कर सकते हो, मुझे इसका कोई गम नहीं होगा।
खैर, जहां आप वहां मैं, लेकिन इतना तो बता दीजिए कि आपके बयान के मुताबिक जब कल रात आपको कामयाबी मिल गई तो फिर अब इधर उधर हड़बोंग मचाने से आपको क्या मकसद है? अब तुमने की है कायदे की बात। अच्छा सुनो, अब ये चीज जरूरी हो गई है कि किसी न किसी तरह वो नोट जगदीश के कब्जे से निकालना ही है, वरना ये भी हो सकता है कि हम लोग किसी मुश्किल में फंस जाएं। लेकिन इस तरह वो नोट हमें कैसे मिल सकेगा? जब हम लोग इसी तरह की दो तीन अजीबो गरीब वारदातें और कर गुजरेंगे तो ये केस सिविल पुलिस के हाथ से निकलकर हम तक आएगा। क्या ये अजीब बात नहीं होगी कि दो डाकू बेकार ही में लोगों के घरों में घुस घुस कर तिजोरियों का जायजा लेते फिरते हैं? सोचा तो आपने खूब है, लेकिन देखो मियाँ, साफ बात, लेकिन वेकिन का मैं कायल नहीं। जो कुछ मैं करने जा रहा हूँ उसके बारे में मैंने पहले ही से बहुत कुछ सोच रखा है और अब तो सिर्फ हिम्मत की बात है। खैर साहब, जो भी होगा देखा जाएगा, लेकिन इतना तो आप भी समझते होंगे कि शोरगुल हो जाने के बाद भाग निकलने वाली तरकीब तो अब काम नहीं देगी, क्योंकि इस वक्त तक उसकी शोहरत सारे शहर में हो गई होगी। इसलिए अब लोगों को उस तरकीब से चक्कर नहीं दिया जा सकेगा। ये जरूरी नहीं कि मैं वही पुरानी लकीर पीटता रहूं, फरीदी ने कहा। अव्वल तो अब हुल्लड़ होने ही नहीं दूंगा, और अगर इत्तेफाक से ऐसा हो भी गया तो उसी वक्त कोई और तरकीब निकाल ली जाएगी। और ये तो तुम जानते ही हो कि मेरा जहन हमेशा खतरे में पड़ने के बाद ही तेजी से शाम काम शुरू कर देता है। भला इस हकीकत से किसको इनकार हो सकता है? लेकिन फिर वही लेकिन, फरीदी ने झल्लाकर कहा, आखिर तुमने लेकिन का पाठ क्यों पढ़ लिया है? मैं तो बार बार तुमसे कह रहा हूं कि अगर तुम्हारी हिम्मत नहीं पड़ती हो तो साफ इनकार कर दो, मैं अकेले ही ये काम कर लूंगा। आप फिर गलत समझे, मैं आपके साथ हमेशा रहूंगा, चाहे जो काम आप कर रहे हो वो गलत हो या सही। कहना तो सिर्फ इतना है कि जब कानून के रक्षक ही कानून तोड़ रहे हैं तो फिर औरों का ऊपर वाला ही मालिक है। इस बात को मैं शायद तुमसे ज्यादा समझता हूं, फरीदी ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा। लेकिन जब तुमको इस काम की असलियत पता चलेगी तो तुम भी कानून के खिलाफ जुर्म की मदद करने पर राजी हो जाओगे। लेकिन मैं अभी तुम्हें इस राज को नहीं बता सकता। तीन दिन से शहर की पुलिस बुरी तरह परेशान थी। सेठ अग्रवाल के यहाँ डाके के बाद से अब तक इसी तरह दो और वारदातें हो चुकी थी।
शहर के मशहूर दौलतमंदों की तिजोरियां खोली जाएं, लेकिन कोई चीज गायब ना हो और तिजोरियों को खोलने वाले साफ बचकर निकल जाएं। और ये भी अजीब बात थी कि ये सारी की सारी वारदातें जगदीश के ही इलाके में हो रही थी। जगदीश कई बार फरीदी से मिलकर उससे मदद की गुहार लगाता, मगर हर बार उसे दिलासा देकर वापस भेज दिया जाता। आज भी वो देर से बैठा फरीदी का दिमाग चाट रहा था। अब आप ही बताइए कि मैं क्या करूं, बड़ी बदनामी हो रही है मेरी, जगदीश ने कहा। अच्छा भाई, तुम परेशान क्यों होते हो? आज मेरा इरादा है कि रात में तुम्हारे इलाके की गश्त करूं, मगर ये बात किसी से कहना नहीं। अरे नहीं साहब, कभी जुबान पर भी नहीं लाऊंगा, आप कुछ कीजिए तो, जगदीश ने कहा। तो क्या आप हम लोगों के साथ गश्त कीजिएगा? तुम लोगों के साथ गश्त करने से क्या फायदा? तुम लोगों का तरीका ही अगर ठीक होता तो इतने दिनों तक खाक क्यों छाननी पड़ती। मैं अकेला गश्त करूंगा। मैंने उन भागने वालों का नक्शा अपने जहन में बना लिया है। अच्छी बात है, मुझे अब इत्मीनान है। हो सकता है रात में कहीं आपसे मुलाकात हो जाए, क्योंकि आजकल मैं भी रात भर मारा मारा फिरता हूँ, जगदीश ने कहा। बात ही ऐसी है, फरीदी ने कहा, और ये अजीब बात है कि ये सारी वारदातें तुम्हारे ही इलाके में हो रही हैं। ये तो बड़ी हैरत की बात है, जगदीश ने कहा। न जाने उन दोनों को मुझसे क्यों इतनी दुश्मनी हो गई है। कभी कभी सोचता हूँ कि कहीं ये हमारे ही डिपार्टमेंट के किसी आदमी की शरारत ना हो, क्योंकि मेरा इतनी जल्दी तरक्की कर जाना हर एक को खटक रहा है। क्या ये नहीं हो सकता कि उन्हीं में से कोई मेरी बदनामी के लिए लगा हो? तुमने बात तो बहुत ठीक सोची है, फरीदी ने कहा। शायद यही बात हो। मैं भी इस चीज को काफी दिनों से महसूस कर रहा हूं कि तुम्हारे कुछ साथी तुमसे बुरी तरह जलने लगे हैं। जी हाँ, यही तो बात है और यही वजह है कि इन मुजरिमों का हाथ लगना कुछ मुश्किल सा मालूम हो रहा है। फिक्र मत करो, हाथ तो वे इस तरह लगेंगे कि बस देखते ही रह जाओगे। मगर एक बार फिर कहे देता हूं कि राजदारी शर्त है। अरे आप भी कमाल करते हैं, मैं कोई बच्चा तो हूं नहीं कि मामले को ना समझूं। आप इत्मीनान रखिए, किसी को कानों कान खबर नहीं होने पाएगी। अच्छा तो अब मैं चलता हूं। जगदीश के चले जाने के बाद फरीदी बेतहाशा हंसने लगा। खूब बेवकूफ बना रहे हैं आप बेचारे को, हमीद ने कहा। बेवकूफ नहीं बना रहा हूं, बल्कि उसके लिए तरक्की के दरवाजे खोलने की कोशिश कर रहा हूं। आपकी बातें आप जाने या जाने खुदा, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आता।
अपनी बिसात के मुताबिक काफी समझ लेते हो, लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूं कि मेरे बाद तुम ही मेरी जगह लोगे। अच्छा, तो अब मुझे भी घिसना शुरू कर दिया, हमीद ने हंसकर कहा। खैर छोड़ो इन बातों को, फरीदी ने कहा। ये बताओ आज कहाँ हाथ मारा जाएगा? अब पीछा भी छोड़िए। पीछा तो उस वक्त तक नहीं छूट सकता जब तक कि ये केस मेरे हाथ में ना आ जाए। इस बार शायद इन गधों ने भी कसम खा रखी है कि केस हम तक नहीं पहुंचने देंगे, हमीद ने कहा। कब तक? किसी दिन कोई ऐसी हरकत कर बैठूंगा कि केस खुद ब खुद टहलता हुआ हम तक चला आएगा, फरीदी ने हंसकर कहा। तो क्या कोई नया गुल खिलाने का इरादा है? यकीनन, अगर दो दिन के अंदर अंदर ये केस मुझे नहीं दिया गया तो मजबूरन मुझे कलेक्टर साहब के बंगले में भी घुसना पड़ेगा। उस दिन मुझे माफी रखिएगा, हमीद जल्दी से बोला। वाह बेटा, बड़े अच्छे रहे। जब इम्तिहान का वक्त आया तो जान निकल गई, तभी तो देखी जाएगी तुम्हारी बहादुरी। लाहौल विला कुव्वत, हामिद ने कहा। कितनी बार आपको यकीन दिला चुका हूं कि मैं इंतहाई बुज़दिल हूं, मगर आप कुछ सुनते ही नहीं। मैं जानता हूं कि तुम मजाक करते हो। जी नहीं, आप इस तरह मत जान लिया कीजिए, मैं बहुत ही बुज़दिल हो गया हूं। अच्छा, बकवास बंद कर। आज सेठ करमचंद के यहां क्या समझे? मार डाला, हमीद बौखलाकर बोला। आज यकीनन पकड़े जाएंगे। अरे उसकी कोठी तो कोतवाली के करीब ही है। होगी, फरीदी ने कहा। इससे क्या होता है? इससे कुछ होता ही नहीं। अरे इससे ये होता है कि कभी कभी गोली लग जाने का खतरा होता है, पकड़कर बंद कर दिए जाने का डर रहता है। और अच्छा अच्छा, रहने दीजिए, आज मैं अकेले ही जाऊंगा। खुदा आपको हमेशा खुश रखे, हमीद ने कहा। अच्छा, तो क्या वाकई आप इसे सच समझे? बरखुरदार, इस फेर में नहीं रहना। तुम तो क्या, तुम्हारी मक्खियां भी चलेंगी। आप शौक से मेरी मक्खियों को अपने साथ ले जा सकते हैं, मुझे कोई एतराज नहीं होगा, लेकिन मुझे माफ कर दीजिए तो ज्यादा बेहतर है। बहुत अच्छा, देखा जाएगा, फरीदी ने झुंझलाकर कहा और आंखें बंद करके आराम से कुर्सी पर लेट गया। हमीद भी कुछ सोच रहा था। अचानक वो मुस्कुराने लगा। उसके चेहरे पर शरारत दिखाई देने लगी। मेरे ख्याल से तो आज भी वहीं चलना चाहिए जहां कल गए थे, हमीद बोला। ये नया ख्याल आपके जहन में कैसे पैदा हुआ? फरीदी ने आंखें बंद किए हुए पूछा।
वो जो वहां सो रही थी, क्या चीज थी, खुदा की कसम, हमीद ने कहा। अच्छा जी, फरीदी ने आंखें खोल दी। क्यों, क्या आपको पसंद नहीं आई? तो क्या मैं वहां उसी को पसंद करने गया था? तो और क्या, इस तरह लोगों के घरों में घुसते फिरने का और क्या मकसद हो सकता है? बहुत खूब, क्या कहना, फरीदी मुस्कुराकर बोला। आप चाहें जितना बनाएं, मुझे तो अब यकीन आ गया है कि ये आपकी कुचली हुई सेक्सी जिंदगी ही की इजाज है, हमीद संजीदगी से बोला। देखो मियां हमीद, तुम अभी साहबजादे हो, फरीदी हंसकर बोला। तुम इस तरह की बातचीत करके मुझसे मेरा राज नहीं उगलवा सकते। ये सारी बातें तुम्हें उसी वक्त मालूम हो सकेंगी जब मैं चाहूंगा। हमीद झेम कर खामोश हो गया। और अगर तुम इस राज को मालूम करने के लिए इतने ही बेचैन हो तो फिर तुम्हें वही करना पड़ेगा जो मैं कहूं। अरे साहब, तो मैंने इनकार कब किया है? हमीद ने कहा। नहीं, तुम शायद समझने लगे हो कि तुम्हारे बगैर मेरा काम नहीं चल सकेगा। तुम्हारा ये ख्याल गलत है, फरीदी ने कहा। लीजिए, आप तो फिर नाराज हो गए। मैं कब कहता हूं कि मैं आपका साथ नहीं दूंगा? अच्छी बात है, तो इसी बात पर अब तैयारी शुरू कर दो। इस वक्त पांच बजे हैं, ठीक एक बजे हम लोग यहां से रवाना हो जाएंगे। छोटी कार के नंबर की प्लेट बदल दो, और हाँ, उसके ऊपर दूसरा पॉलिश तो हो ही गया होगा। जी हाँ, हरे रंग का पॉलिश कर दिया गया है। बहुत खूब, नौकरों से तो मदद नहीं ली थी? आप शायद मुझे नीरा घामड़ ही समझते हैं। नीरा तो नहीं, लेकिन कुछ जरूर समझता हूं, फरीदी ने कहा। आओ जरा चलकर उसे देख लें। फरीदी और हमीद कमरे से निकलकर गैराज की तरफ आए। हमीद ने गैराज का ताला खोला। ये गैराज हमेशा बंद रहता था। उसमें एक छोटी सी कार थी जिसे फरीदी खास मौके पर इस्तेमाल करता था। उसके बहुत से मिलने वालों को भी पता नहीं था कि फरीदी के पास दो कारें हैं। नौकरों में से सिर्फ ड्राइवर को इसका पता था, लेकिन उसे भी आज तक इस कार को चलाने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। शहर में होने वाली वारदातों के लिए आजकल फरीदी और हमीद इस कार को इस्तेमाल कर रहे थे। रोजाना उसके ऊपर एक नया रंग फेर दिया जाया करता था। ये काम हमीद के सुपुर्द था। वो किसी न किसी तरह उसे उल्टा सीधा लीप पोत कर रख दिया करता था। दोनों ने गैराज में जाकर कार का जायजा लिया और बाहर निकल आए। अरे, ये इस वक्त ये मोहतरमा कहां से आ टपक पड़ी? फरीदी ने फाटक की तरफ देखते हुए कहा। हमीद ने भी पलट कर देखा। शहनाज बाहरी फाटक से अंदर आ रही थी। क्यों, क्या आपको इसका आना महंगा पड़ता है? हमीद ने कहा।
नहीं भाई, वक्त की बात है, मालूम नहीं कितनी देर तक बैठे, साढ़े नौ तो हो ही चुके हैं, फरीदी बोला। खैर शुक्र है कि आप लोग मिले तो, शहनाज करीब आकर बोली। मैं कल भी आई थी। क्या बताएं, आजकल हम लोग बहुत बुरी तरह काम में लगे हुए हैं, फरीदी ने कहा। चलो अंदर चलो। तीनों ड्राइंग रूम में आकर बैठ गए। मैं इसलिए आई हूं कि आज सुहाग रात का आखिरी दिन है। क्या मतलब? फरीदी शरारत के साथ हंसते हुए बोला। शहनाज अपने इस जुमले पर झेप गई। मेरा मतलब यह है कि कल प्लाजा में दूसरी फिल्म लग जाएगी, शहनाज झेपे हुए अंदाज में बोली। ओ, तो ये कहो कि तुम आज फिल्म सुहाग रात देखना चाहती हो, फरीदी ने कहा। जी हाँ। तो जाकर देखाओ, अच्छी फिल्म है। क्या अकेले देखाऊं? क्या आप लोग नहीं चलेंगे? नहीं भाई, अभी दो तीन दिन तक हम लोग बहुत ज्यादा बिजी रहेंगे, फरीदी ने कहा। अच्छा, मैं अभी आता हूं। और फरीदी बाहर चला गया। शहनाज इस तरह मुंह फुलाए बैठी थी जैसे वो हमीद से रूठी हुई हो। क्यों, क्या बात है, क्या मुझसे नाराज हो? हमीद ने कहा। मैं कौन होती हूं नाराज होने वाली, भला अपने एहसानमंदों से कोई नाराज भी होता है? फिर वही बात, आखिर तुम मुझे इतना सताती क्यों हो? ये लीजिए, ये दूसरी रही, मैं होती कौन हूं सताने वाली? आखिर मैंने क्या किया है जो इस तरह की बातें कर रही हो? मेरी बातें इसी तरह बुरी लगती हैं आपको। अच्छा लीजिए, चली जाती हूँ। अरे भाई बैठो। अरे मैंने क्या कह दिया जो इस तरह नाराज होती हो? अरे अरे सुनो तो सही। नहीं साहब, मैं वाकई बड़ी बेहया हूं कि बेकार ही मैं आपके पीछे लगती हूं। खुदा के लिए बताओ तो सही कि मेरा क्या कसूर है, इस तरह से बिगड़ने की क्या जरूरत है? मेरी तो हर बात इसी तरह बेकार की होती है। देखो, मैं अपना सिर फोड़ लूंगा। नहीं, ऐसा करने की जरूरत नहीं, मैं अब कभी आपसे नहीं मिलूंगी। आखिर क्यों? मुझे क्या पड़ी है कि आपसे बातें करके आपको सिर फोड़ने पर मजबूर करूं? खुदा की कसम मैं हार गया। लो बोलता हूं, कुकड़ुकड़ू कुकड़ुकू। अरे अरे चुप रहिए, फरीदी साहब क्या कहेंगे? शहनाज घबराकर बोली। नहीं साहब, मैं तो बोलूंगा कुकड़ुकू। खुदा के लिए चुप रहिए, ये आप क्या करने लगे? फरीदी साहब पूछेंगे तो कह दूंगा कि तुम इस वक्त मुझसे सिर्फ मुर्गे की बोली सुनने के लिए आई थी। कुकड़ुकू। खुदा के लिए चुप रहिए, ये आप क्या करने लगे? अच्छा वादा करो कि अब मीठी मीठी बातें करोगी, वरना मैं यूं ही चीखे जाऊंगा। अच्छा बाबा, मैं हार गई, लेकिन ये बताइए कि आप दो तीन दिन से आए क्यों नहीं? आज मेरे साथ फिल्म देखने के लिए क्यों नहीं चलते?
हाँ, यूं बात करो। बात यह है कि आजकल एक खास केस आ गया है। शहर में जो वारदातें हो रही हैं उनके बारे में तो तुम सुन ही चुकी होगी। आजकल रात भर हम लोगों को गश्त करनी पड़ती है। वाकई ये वारदातें अजीब हैं। सारे शहर में हलचल मची हुई है। मैंने तो आज तक इस किस्म की वारदातें नहीं सुनी। समझ में नहीं आता कि ये डाकू घरों में क्यों घुसते फिरते हैं, जबकि वो वहां से कोई चीज ले नहीं जाते। यही तो हैरत की बात है, हमीद पलकें झपकाते हुए बोला। इस मामले में फरीदी साहब जैसा तेज तर्रार जासूस भी हैरान है। लोगों का ख्याल है कि डाकुओं को किसी खास चीज की तलाश है, शहनाज बोली। हम लोग भी यही सोच रहे हैं, हमीद ने कहा। और ये भी अजीब बात है कि ये डाकू ना तो किसी पर हमला करते हैं और ना इस बात से डरते हैं कि कहीं वे पकड़ ना लिए जाएं। सेठ अग्रवाल के यहाँ जब वे घुसे थे तो बहुत से नोट बांटकर चले गए। अजीबो गरीब लोग हैं। लोग उन्हें बुरा भला तो जरूर कहते होंगे, हमीद बोला। नहीं, ये बात नहीं, लोग तो उनकी बहादुरी की तारीफ करते हैं। ये भी अजीब बात है, हमीद ने कहा। अगर कभी हम लोगों के हत्थे चढ़ गए तो हम तो गोली चला देंगे। आखिर ये क्यों? उन्होंने किसी को कोई नुकसान तो पहुंचाया नहीं। यही क्या कम नुकसान है कि आजकल लोग रात रात भर सोते नहीं, फरीदी ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। अच्छा, उन लोगों के बारे में आपका क्या ख्याल है? शहनाज ने फरीदी से पूछा। यही कि वो लोग पुलिस को इस चक्कर में डालकर कोई बड़ी वारदात करना चाहते हैं, फरीदी ने बताया। आपका ख्याल ठीक मालूम होता है, बहुत से लोगों का यही ख्याल है, शहनाज ने कहा। वाकई मुझे अफसोस है कि हम लोग तुम्हारे साथ फिल्म देखने नहीं जा सकेंगे, फरीदी ने बहुत अफसोस जाहिर करते हुए कहा। खैर फिर सही, लेकिन तुम आज जाकर सुहाग रात देख आओ। रात काफी गहरा चुकी थी। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा था। सर्दी भी काफी बढ़ चुकी थी। ठंड से हड्डियां जमती महसूस हो रही थी। शायद इस वक्त सोने वालों के ख्वाब तक जम कर रह गए होंगे। घंटाघर ने दो बजाई और सेठ करमचंद के बाग के फाटक के सामने एक छोटी सी हरे रंग की कार आकर रुकी। फरीदी और हमीद काले कपड़े पहने, नकाबों से अपने चेहरे छिपाए उतरकर फाटक के अंदर दाखिल हुए। अचानक गुर्राहट की आवाज सुनाई दी और एक बड़ा सा कुत्ता उन पर झपट पड़ा, लेकिन दूसरे ही पल फरीदी के साइलेंसर लगे हुए पिस्तौल की दो गोलियों ने उसे हमेशा के लिए खामोश कर दिया।
कुत्ते की गुर्राहट की वजह से शायद कोठी का चौकीदार ऊँघते ऊँघते चौंक पड़ा था। टाइगर, टाइगर, उसने कुत्ते को आवाज दी। भौंकने की आवाज ना पाकर वो खांसते हुए फाटक की तरफ बढ़ा। मेरे ख्याल से अब भागना चाहिए, हमीद ने चुपके से कहा। हुश, मेरे पीछे आओ, फरीदी ने धीरे से कहा और मालती की घनी झाड़ियों में छिप गया। हमीद उसके पीछे था। चौकीदार ने टॉर्च जलाई और इधर उधर देखना शुरू किया। अरे ये टाइगर को क्या हो गया? वो खुद ही बड़बड़ाया। अरे खून, इसे किसने मारा? अब वो शायद कोठी के नौकरों के नाम ले लेकर चीख रहा था। फिर वो चीखता हुआ कोठी की तरफ भागा। अब भी गनीमत है, निकल चलिए, वरना बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे, हमीद ने धीरे से कहा। यही तो बेहतरीन मौका है घर में दाखिल होने का, फरीदी ने कहा। आज शायद पकड़े ही जाएंगे, हमीद बोला। बको मत। इतने में अंधेरे बरामदे के सारे बल्ब जला दिए गए और बाग में काफी रोशनी हो गई। कुछ लोग दौड़कर फाटक के करीब आए और कुत्ते की लाश के पास इकट्ठे हो गए। अब तक एक अच्छा खासा शोरगुल शुरू हो गया था। अचानक गश्ती पुलिस की गाड़ी फाटक के सामने आकर रुकी। क्या बात है? गाड़ी से किसी ने ऊंची आवाज में पूछा। दो तीन आदमी दौड़कर गाड़ी के करीब गए और कुत्ते के बारे में बताने लगे। लॉरी से आठ आठ दस सिपाही और एक सब इंस्पेक्टर उतर पड़ा। सब इंस्पेक्टर फाटक में खड़े होकर सिपाहियों से बोला, वो देखो वहां कार कैसी खड़ी है, क्या ये सेठ साहब की तो नहीं? जी नहीं सरकार, हमारी सब गाड़ियां गैराज में हैं, एक नौकर ने कहा। सब इंस्पेक्टर ने टॉर्च की रोशनी में कार का जायजा लेना शुरू किया। मगर ये तो हरे रंग की है, डाकुओं की कार तो काली रंग की सुनी जाती है। रहीम खान, तुम जरा जाकर इसका नंबर तो देखो। ये जगदीश मालूम होता है, बुरे फंसे, हमीद ने धीरे से कहा। खामोश रहो, फरीदी बोला। जगदीश कुत्ते की लाश पर झुका हुआ था। अभी अभी किसी ने इस पर गोली चलाई है, जगदीश ने पास खड़े हुए आदमियों की तरफ मुड़कर कहा। हैरत है कि तुम लोगों ने गोली चलने की आवाज नहीं सुनी। नहीं सरकार, चौकीदार बोला, मैं यहीं बरामदे में बैठा जाग रहा था। मैंने इसके गुर्राने की आवाज सुनी थी, लेकिन गोली की आवाज मुझे सुनाई नहीं दी। दरोगा जी, गाड़ी का नंबर वो मालूम नहीं होता, उस आदमी ने लौटकर कहा जो कार का नंबर देखने गया था। जगदीश ने कांस्टेबलों को बाग के अंदर बुला लिया। जरूर कोई ना कोई यहीं छिपा हुआ है, आओ तलाश करें। और तुम रहीम खान जाकर उस कार की निगरानी करो।
ये बहुत बुरा हुआ, फरीदी ने धीरे से कहा। अच्छा आओ, अब चार दीवारी को लांघना कोई मुश्किल काम नहीं। इससे पहले कि रहीम खान कार तक पहुंचे, हमें वहां पहुंच जाना चाहिए। चार दीवारी मालती की बाट से बिल्कुल मिली हुई थी और झाड़ियों से नीची थी, इसलिए वो दोनों बगैर किसी की नजर में आए बाहर निकल गए। रहीम खान कार का दरवाजा खोलकर अंदर कदम रखना ही चाहता था कि फरीदी का जोरदार घूंसा उसकी बाईं कनपटी पर पड़ा। रहीम खान के मुंह से चीख निकल गई और वो उछलकर सड़क के किनारे जा गिरा। दूसरे पल में कार स्टार्ट हो चुकी थी। जगदीश वगैरह रहीम खान की चीख सुनकर चौंके ही थे कि कार स्टार्ट होने की आवाज सुनाई दी। वे सब शोर मचाते हुए दौड़े, मगर कार इतनी देर में सैकड़ों गज आगे जा चुकी थी। चलो चलो जल्दी गाड़ी में बैठो, जगदीश चीखता हुआ गाड़ी की तरफ झपटा। जल्दबाजी में लोगों ने ये भी नहीं देखा कि उनका एक साथी सड़क के किनारे बेहोश पड़ा है। पुलिस की लॉरी कार का पीछा कर रही थी। देखा आपने, मैं ना कहता था, हमीद ने हाँफते हुए कहा। तुम तो अच्छे खासे बेकार हो, ये नहीं देखते कि मजा कितना आया, फरीदी ने हंसकर कहा। घबराइए नहीं, अभी और आएगा मजा। आज खुदा ही इज्जत रखे तो बचे। पुलिस की गाड़ी बराबर पीछा किए जा रही है। डरो नहीं बेटा, वे लोग हमारी धूल को भी नहीं पा सकेंगे, फरीदी ने कहा। देखते नहीं कि वो हमसे कितना करीब है। बस तुम रफ्तार बढ़ाते रहो, और जो एक्सीडेंट हो जाए तो, हमीद ने कहा। उसकी परवाह तुम मत करो, इस वक्त एक्सीडेंट का कोई डर नहीं, और फिर हम तो जंगल की तरफ जा रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि हम लोग इसी तरह अंधाधुंध भागते रहेंगे और वो लोग हमारा पीछा करते रहेंगे। जब हमारी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो जाएगा तो हम धर लिए जाएंगे, हमीद ने कहा। कौन जाने उन्हीं की गाड़ी का पेट्रोल पहले खत्म हो जाए, फरीदी ने कहा। अगर आप इसी भरोसे पर बैठे हैं तब तो हो चुका, हमीद की आवाज में परेशानी सी थी। अच्छा ठहरो, मैं इस लौंडे को बेवकूफ बनाता हूं। अगले मोड़ पर कार धीरे कर देना, मैं उतर जाऊंगा और फिर तुम तेजी से आगे बढ़ जाना। और इससे क्या होगा, हमीद ने कहा। मैं पुलिस की गाड़ी रुकवाकर तुम्हें निकल जाने का मौका दूंगा, रास्ता तो तुमने देखा ही है, फरीदी ने मुस्कुराकर कहा। हमीद खामोश रहा। रफ्तार धीमी करो, फरीदी ने कार का दरवाजा खोलते हुए कहा। पुलिस की गाड़ी नजर नहीं आ रही है, जल्दी करो।
हमीद ने कार की रफ्तार धीमी कर दी। फरीदी धीरे से उतर गया और कार फिर फर्राटे भरने लगी। फरीदी सड़क के किनारे ऊंची ऊंची झाड़ियों के करीब आकर खड़ा हो गया। जैसे ही पुलिस की गाड़ी दिखाई दी, उसने अपने पिस्तौल से उसी तरफ फायर करने शुरू कर दिए जिधर हमीद की कार गई थी। जगदीश ने फायरों की आवाज सुनकर गाड़ी रुकवा दी। फरीदी फायर किए जा रहा था। पुलिस वाले उसकी तरफ दौड़े। अचानक किसी ने झाड़ियों के पीछे से फरीदी को अंदर खींच लिया। फरीदी झाड़ियों में उलझकर गिर पड़ा। साथ ही दो तीन आदमी उस पर टूट पड़े। जगदीश, जगदीश, फरीदी चीखा, दौड़ो वरना ये। वो इतना ही कह पाया था कि किसी ने उसका मुंह दबा लिया। पुलिस वाले झाड़ियों के अंदर घुस पड़े। झाड़ियों में अजीब किस्म की हलचल मची हुई थी। थोड़ी देर में रिवॉल्वरों की चिंगारियां चमकने लगी। पुलिस पार्टी ने भी फायरों का जवाब देना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद दूसरी तरफ से फायर होने बंद हो गए। अब पुलिस वाले धीरे धीरे आगे की तरफ रेंग रहे थे। अचानक मोटर स्टार्ट होने की आवाज सुनाई दी। पुलिस वाले उठकर सड़क की तरफ भागे। पुलिस की गाड़ी अंधेरी सड़क पर रोशनी बिखेरती हुई आगे की तरफ भागी जा रही थी। लो, ये नई मुसीबत आ गई, जगदीश झल्लाकर माथे पर हाथ मारते हुए बोला। कमबख्त बड़ी जबरदस्त चोट दे गए। अब तुम सब लोग अपनी अपनी नौकरियों को रो पीट लो, हमारी गाड़ी तो गई। तो सरकार, इसमें हमारा क्या कसूर है? किसी एक की ड्यूटी मोटर पर लगा दी होती, एक कांस्टेबल ने कहा। हाँ हाँ, अब मुझी पर तो सारा इल्जाम आएगा, जगदीश ने कहा। मगर आखिर फरीदी साहब कहाँ खो गए? मैंने उनकी आवाज साफ पहचानी थी। आओ उन्हें तलाश करें। और साहब, गाड़ी का क्या होगा? एक कांस्टेबल बोला। होगा क्या, और अब हो ही क्या सकता है। तकदीर के भरोसे बैठो, जो कुछ होगा देखा जाएगा। वे सब दोबारा टॉर्चों की रोशनी में झाड़ियों में घुस पड़े। आसपास चप्पा चप्पा छान मारा, मगर किसी का कोई सुराग नहीं मिला। जहां फरीदी खड़ा था वहां उन्हें एक फेल्ट हैट जमीन पर पड़ा हुआ मिला, जिस पर ताजा खून के धब्बे थे। जगदीश उलट पलट कर गौर से देखने लगा। चलो, ये एक काम की चीज मिली, शायद इसी से कोई सुराग मिले, जगदीश ने कहा। मगर बड़ी हैरत की बात है कि आखिर फरीदी साहब कहाँ खो गए। हुजूर, आपको धोखा हुआ होगा, एक कांस्टेबल बोला। नामुमकिन, मेरे कान मुझे धोखा नहीं दे सकते। मालूम होता है कि डाकू उन्हें पकड़ ले गए। पता नहीं बेचारों पर क्या मुसीबत पड़ी। होगा सरकार, मुझे तो गाड़ी की फिक्र खाई जा रही है। देखिए अब क्या होता है, एक कांस्टेबल ने कहा।
भाई अब उसकी बात मत करो, जो होगा देखा जाएगा। तुम में से किसी ने इतना भी नहीं हो सका कि गोली चलाकर गाड़ी का एक आध टायर ही पंचर कर देता, जगदीश ने कहा। दूसरे दिन सुबह कोतवाली में एस पी के कमरे में chief inspector C I D sergeant Hamid, S P और इंस्पेक्टर जगदीश बैठे सोच विचार कर रहे थे। मेज पर वही रात वाली खून से सनी फेल्ट हैट रखी हुई थी। हमीद, तुम कैसे कह सकते हो कि ये फेल्ट हैट फरीदी की है? चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। अरे साहब, मुझसे ज्यादा उनकी चीजें कौन पहचानेगा। देखिए, इसके अंदर सांप का जो सिर बना हुआ है, ये फरीदी साहब ने मेरे ही सामने फाउंटेन पेन से बनाया था। आखिर उन्होंने ये बनाया ही क्यों था? एस पी बोला। यूं ही बैठे बातें कर रहे थे। फाउंटेन पेन हाथ में था, टोपी गोद में रखी थी, बातें करते जाते थे और तस्वीर बनाते जाते थे। क्या बताऊं, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा, मैंने सैकड़ों बार समझाया कि हर मामले में टांग मत अड़ाया करो, मगर उस पर जैसे भूत सवार हो गया था। घर पर बैठना तो जानता ही नहीं था, मालूम नहीं क्या हश्र हो। अरे साहब, क्या बताऊं, सारी गलती मेरी अपनी है। ना मैं उनसे एक दोस्त के तौर पर मदद मांगता और ना वो इस मुसीबत में फंसते, जगदीश ने मिनमिनाती आवाज में कहा। हमीद के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। और साहब, ऐसे डाकू तो आज तक मेरी नजरों से नहीं गुजरे, एस पी बोला। अभी तक यही समझ में नहीं आ सका कि आखिर वो चाहते क्या हैं। हैरत तो इस पर है कि वे पुलिस की गाड़ी भी यहाँ छोड़ गए। वाकई बहुत बहादुर हैं। इस चीज ने तो फरीदी को घर ना बैठने दिया। भला उसे सब्र कहाँ हो सकता था कि वो सरकारी तौर पर ये केस अपने हाथ में आने का इंतजार करता, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। कुछ भी हो, मुझे तो बड़ा दुख हो रहा है, एस पी बोला। वो सारे प्रदेश में तो क्या, पूरे हिंदुस्तान में अपना जवाब नहीं रखता। खुदा ना करे अगर उसे कुछ हो गया तो ये सारे हिंदुस्तान के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा। अब मैं क्या बताऊं, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। मेरा तो दाहिना हाथ टूट गया। यकीन मानिए, मुझे सच बात कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं। मेरे डिपार्टमेंट की शान उसी के दम से कायम थी। इसमें क्या शक है, एस पी बोला। अच्छा साहब, तो ये केस अब मैं आपके डिपार्टमेंट के सुपुर्द करता हूँ। अब ये हमारे बस का रोग नहीं रहा।
खैर, अब मैं चलूंगा, इस वक्त मेरा मूड ठीक नहीं, चीफ इंस्पेक्टर ने उठते हुए कहा। आप केस के सारे कागजात सार्जेंट हमीद के हवाले कर दीजिए, बहुत जल्द काम शुरू करा दूंगा। शायद मैं खुद इस केस को अपने हाथ में लूं, क्योंकि फरीदी का इस तरह गायब हो जाना मेरे लिए बहुत परेशानी की बात है। चीफ इंस्पेक्टर के चले जाने के बाद हमीद ने कागज लिए और दफ्तर जाने के बजाय सीधा घर आया। सबसे पहले उसे वो काम अंजाम देना था जिसके लिए इतना सिरदर्द मोल लिया था। सौ रुपए का नोट उन्हीं कागजों में नत्थी था। उसने वो नोट निकालकर उसकी जगह दूसरा नोट नत्थी कर दिया। लेकिन अब परेशानी ये थी कि नोट का वो नंबर किस तरह मिटाया जाए जो जगदीश ने अपनी रिपोर्ट में लिखा था। हमीद थोड़ी देर तक कुछ सोचता रहा, फिर इस तरह चौंका जैसे उसे कुछ याद आ गया हो। वो उठा और फरीदी के अजायब घर के कमरे से एक शीशी निकाल लाया जिसमें सफेद रंग की कोई चीज थी। ये एक रोशनाई उड़ाने का नायाब लोशन था जिसे फरीदी ने एक नेपाली से बनवाया था। लोशन लगाते ही नोट का नंबर कागज से इस तरह गायब हो गया जैसे वहां कभी कुछ लिखा ही नहीं गया था। कागज के सूखने के बाद हमीद ने उसी जगह अपने लगाए हुए नोट के नंबर लिख दिए। ये काम करने के बाद वो आंखें बंद करके आराम कुर्सी पर लेट गया। उसका दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। पता नहीं वे लोग फरीदी को पकड़ ले गए या उन्होंने उसे कत्ल कर डाला। फेल्ट हेड पर खून के धब्बे कोई अच्छा शगुन नहीं। कभी वो सोचता कि शायद फरीदी जानबूझकर गायब हो गया है। इससे पहले भी कई बार वो गायब हो चुका था, मगर इस बार तो उसकी कुछ समझ में नहीं आया था। आखिर वे लोगों के घरों में क्यों घुसते फिरते थे? वो कौन सी चीज है जिसे फरीदी सेठ अग्रवाल की तिजोरी से निकाल कर लाया था? वाकई वो चीज बहुत ही हैरान करने वाली चीज होगी जिसकी चोरी पर उसका मालिक भी मुंह नहीं खोल सकता। अजीब किस्म का गोरख धंधा था। आखिर सेठ अग्रवाल ने पुलिस को धोखे में क्यों रखा है, जबकि हकीकत में कोई चीज उसकी तिजोरी से चुराई गई है? वो पुलिस को बताता क्यों नहीं? दफ्तर का वक्त हो गया था। हमीद ने खाना खाकर कपड़े बदले और कागज जेब में रखकर दफ्तर जाने के लिए बाहर निकला। फरीदी की बड़ी कार कई दिन से खराब थी, इसलिए आजकल बस पर बैठकर दफ्तर जाना पड़ता था।
वो चौराहे तक पैदल आया और बस का इंतजार करने लगा। थोड़ी देर के बाद बस आई और वो उस पर बैठ गया। बस में भीड़ बहुत ज्यादा थी, इसलिए उसे खड़े रहना पड़ा। दफ्तर पहुंचकर वो सीधा चीफ इंस्पेक्टर के कमरे में गया। वो कुछ लिख रहा था। हमीद को देखकर बैठने का इशारा करके फिर लिखने लगा। कुछ समझ में नहीं आता कि क्या बात है, चीफ इंस्पेक्टर कलम रखकर कुर्सी से टेक लगाते हुए बोला। क्या बताऊं सर, हमीद ने कहा। क्या तुम पहले से जानते थे कि फरीदी जगदीश के कहने पर इस केस की छानबीन कर रहा था? चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। जी नहीं, मेरे ख्याल से तो उन्होंने उसे टालने के लिए कुछ यूं ही कह दिया था। मगर जगदीश तो कहता है कि फरीदी ने मौकाए वारदात पर उसे आवाज दी थी। शायद ऐसा हुआ हो, लेकिन मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं। अच्छा, वो कागज लाए हो? जी हाँ, हमीद ने जेब में हाथ डालते हुए कहा, लेकिन अचानक उसके चेहरे पर मुर्दनी छा गई। वो उछलकर खड़ा हो गया। एक के बाद दूसरी वो अपनी जेबों की तलाशी ले रहा था। उसके माथे पर पसीने की बूंदें निकल आई। क्यों, क्या बात है? चीफ इंस्पेक्टर ने हैरत से पूछा। ममा, मालूम होता है कि किसी ने जेब से निकाल लिए। क्या मतलब? जी हाँ, मैंने इसी जेब में रखे थे। कमाल किया तुमने, ये जेब कभी इस तरह के कामों में इस्तेमाल होती है? इससे तो कोई बच्चा भी चीज बहुत आसानी से निकाल सकता है। जी क्या बताऊं, मगर। अब मगर मगर क्या कर रहे हो, जाओ तलाश करो, चीफ इंस्पेक्टर ऊंची आवाज में बोला। हमीद बौखलाकर कमरे से बाहर निकल आया। वो तेजी से सड़क पर बस के अगले स्टेशन की तरफ जा रहा था। रास्ते में उसने एक टैक्सी की और बस की तलाश में निकल पड़ा। वहां पहुंचकर उसने चौराहे के सिपाही से उस बस के बारे में पूछा और टैक्सी फिर चल पड़ी। थोड़ी देर में उसने बस को जाते देख लिया। बस करीब करीब खाली हो चुकी थी, सिर्फ दो चार मुसाफिर रह गए थे। हामिद बस के अंदर पहुंचकर सीटों के नीचे कागज को तलाश करने लगा। आप क्या ढूंढ रहे हैं? बस कंडक्टर ने पूछा। भाई, मेरे जेब में कुछ कागज थे जो शायद इसी बस में गिर गए। क्या कोई लिफाफा था? जी हाँ, पीले रंग का बड़ा लिफाफा। ये लीजिए, बस कंडक्टर ने अपने चमड़े के थैले से एक लिफाफा निकालते हुए कहा। एक साहब ने मुझे दिया था। हमीद ने सबसे पहले कागज निकालकर देखे, फिर ये इत्मीनान कर लेने के बाद कि सब कागज मौजूद हैं, उसने बस कंडक्टर से उस आदमी के बारे में पूछा जिसने उसे लिफाफा दिया था। उसकी शक्ल सूरत तो मुझे याद नहीं, अलबत्ता इतना कह सकता हूँ कि किसी अच्छी सोसाइटी का आदमी था।
उसने क्या कहकर ये लिफाफा आपको दिया था? यही कि शायद किसी का गिर गया है, आप इसे अपने पास रखिए, अगर कोई लेने आए तो दे दीजिएगा, कंडक्टर ने कहा। कागज लेकर दफ्तर की तरफ लौटते हुए हमीद सोच रहा था कि वो चीफ इंस्पेक्टर से कहे कि वो दरअसल कागज घर भूल आया था, लेकिन एक नया ख्याल उसके दिमाग में धीरे धीरे रेंगने लगा। नहीं, वो चीफ इंस्पेक्टर को ठीक ठीक बता देगा कि उसे ये कागज बस कंडक्टर से मिले। इसी तरह वो बच सकेगा। अगर कभी नोट वाला राज खुल भी गया तो वो बहुत आसानी से कह सकेगा कि किसी ने वो कागज इसीलिए उसकी जेब से निकाले गए थे कि नोट बदल दिया जाए। दफ्तर पहुंचकर उसने कागज चीफ इंस्पेक्टर के हवाले कर दिए और खुद अपनी मेज पर आ बैठा। थोड़ी देर बाद चीफ इंस्पेक्टर ने उसको अपने कमरे में बुलाया। कहो भाई, फिर तुमने अब क्या सोचा? चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। क्या कहूं, मेरी तो अक्ल ही जवाब दे चुकी है। बात ही ऐसी है, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। मेरे ख्याल से तो चलो मौकाए वारदात तक हो आए, उसके बाद सेठ अग्रवाल के यहाँ चलेंगे। ठीक है। चीफ इंस्पेक्टर ने जगदीश को फोन किया और उसका इंतजार करने लगा। पंद्रह बीस मिनट बाद जगदीश पहुंच गया और फिर तीनों मौकाए वारदात की तरफ चल पड़े। जी हाँ, कार रुकवाइए, बस यही वो जगह है, जगदीश ने कहा। कार रुकी और तीनों झाड़ियों के करीब उतर पड़े। चीफ इंस्पेक्टर बहुत गौर से जमीन के एक एक हिस्से को देख रहा था। अरे, ये जूता कैसा? चीफ इंस्पेक्टर ने झाड़ियों में से एक जूता निकालते हुए कहा। हमीद चौंक पड़ा। ये भी फरीदी साहब का है, हमीद ने चिल्लाते हुए कहा। अजीब मामला है, इस पर भी खून के धब्बे हैं, खुदा खैर करे, चीफ इंस्पेक्टर ने परेशान होते हुए कहा। साहब, मेरा ख्याल तो है कि शायद वे जानबूझकर गायब हो गए हैं, हमीद ने कहा। जब वे कोई ज्यादा खतरनाक काम करते हैं तो इसी तरह गायब हो जाते हैं। हद तो ये है कि मुझे भी इसकी खबर नहीं देते। खुदा करे ऐसा ही हो, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। मैं उसे अपने बेटे की तरह समझता हूँ। हमीद ने जूते को अखबार के एक टुकड़े में लपेटकर कार में रख दिया। मेरे ख्याल से तो यहाँ किसी किस्म का सुराग मिलना मुश्किल ही है, हमीद ने कहा। तो फिर अब क्या किया जाए, जगदीश बोला। सेठ अग्रवाल और उन दूसरे लोगों से मिलना चाहिए जिनके यहाँ वारदातें हो चुकी हैं, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा।
तीनों तीन दिन भर इधर उधर मारे मारे फिरते रहे, लेकिन कोई खास बात नहीं मालूम हो सकी। हमीद ने सेठ अग्रवाल की तिजोरी का खास तौर से जायजा लिया। साथ ही उसने सेठ अग्रवाल से भी बहुत सारे सवाल किए। क्यों सेठ साहब, डाकुओं के फरार होने के बाद आपने अपनी तिजोरी अच्छी तरह देखी थी ना? हमीद ने पूछा। तिजोरी आपने बंद पाई थी या खुली? खुली। लेकिन कोई चीज गई नहीं थी क्या? जी नहीं। बहुत हैरत की बात है, चीफ ने कहा। अच्छा ये बताइए, क्या डाकुओं ने तिजोरी की चाबी आपसे हासिल की थी? जी नहीं। क्या ताला तोड़ा था? ये भी नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने आपकी तिजोरी चाबी से खोली थी। अब इसके बारे में क्या कह सकता हूं? हो सकता है, हमीद ने चीफ इंस्पेक्टर से मुखातिब होकर कहा, डाकुओं ने कोई ऐसी चीज उड़ाई हो जिसका खुलासा खुद सेठ साहब ना करना चाहते हो। सेठ अग्रवाल ये सुनते ही बौखला गए। उनके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। ये आप किस तरह कह सकते हैं? सेठ अग्रवाल ने खुद पर काबू पाते हुए कहा, शहर में जितनी वारदातें हुई हैं सब इसी किस्म की हैं। शहर में और लोग भी तो ऐसे हैं जिनके यहाँ डाकू घुसे, तिजोरियां खुली और ज्यों की त्यों खुली छोड़कर चले गए। इनमें से किसी ने भी नहीं कहा कि उनके यहाँ से कोई चीज चोरी हो गई है। ये बात तो बिल्कुल ठीक है, चीफ ने कहा। हमीद दिल ही दिल में फरीदी की दाद देने लगा। शाम को लगभग साढ़े छह बजे वो घर वापस आया। अंधेरा फैल चुका था। उसे ये देखकर नौकरों पर बहुत गुस्सा आया कि उन्होंने अभी तक बरामदे की बिजली नहीं जलाई थी। वो झल्लाता हुआ बरामदे में पहुंचा। पहला ही पैर अंदर रखा था कि एक धमाके की आवाज सुनाई दी। हमीद उछलकर एक तरफ हो गया। दूसरा पैर जमीन पर पड़ा था कि एक साथ दो धमाके सुनाई दिए। हमीद फिर उछला, फिर धमाका हुआ। जैसे जैसे वो बरामदे में उछलता फिर रहा था, धमाकों की रफ्तार बढ़ती जा रही थी। सारे नौकर भागकर उधर ही चले आए थे और सब हैरत से उसे उछलता हुआ देख रहे थे। हर धमाके के साथ हमीद के पैरों से चिंगारियां निकलती मालूम होती थी। आखिरकार वो बौखलाकर बरामदे के नीचे कूद आया। सारे नौकर उसके पास इकट्ठे हो गए। अबे गधो, तुमने बरामदे की बिजली क्यों नहीं जलाई? वो गरज कर बोला। सरकार, अभी अभी यहां रोशनी करके गया हूं, एक नौकर ने डरी हुई आवाज में बताया।
अच्छा चलो जाकर बिजली जलाओ, हमीद ने कहा। वो डरते डरते बरामदे में गया। वो स्विच की तरफ बढ़ ही रहा था कि उसके पैरों के नीचे धमाका हुआ और वो चीख कर नीचे गिर गया। सारे नौकर घबराकर भाग खड़े हुए। हमीद चीखता ही रह गया, लेकिन किसी ने पलटकर देखा ही नहीं। हमीद कुछ देर खड़ा सोचता रहा, फिर जेब से माचिस निकालकर एक तीली जलाई और उसकी रोशनी में बरामदे में पहुंचा। अरे अरे, उसके मुंह से बेअख्तियार निकला और वो इस तरह चलने लगा जैसे किसी चीज को बचा बचा कर कदम रख रहा हो। स्विच बोर्ड करीब ही था। उसने हाथ बढ़ाकर बिजली जला दी। वो हैरत से बरामदे के फर्श को घूर रहा था। फर्श पर बेशुमार छोटी छोटी गोलियां बिखरी हुई थी। हमीद ने एक गोली पर पैर रख दिया। पैर रखते ही फिर धमाका हुआ। तभी एक ख्याल जल्दी से उसके दिमाग के किसी कोने से टकराया। वो दौड़ता हुआ उस कमरे की तरफ गया जहां तिजोरी रखी हुई थी। कमरे का दरवाजा खुला हुआ था। उसका दिल धड़कने लगा। कमरे में अंधेरा था। उसने माचिस जलाई। तिजोरी खुली हुई नजर आई। माचिस फेंक कर उसने जल्दी से बिजली जलाई और तिजोरी पर झुक गया। उसकी जानकारी में जितनी चीजें पहले थी उतनी ही अब भी मौजूद थी। वो परेशानी में अपना माथा रगड़ने लगा। तभी उसे नोटों के बंडल पर एक कागज रखा हुआ नजर आया। उसे अच्छी तरह याद था कि जब सुबह उसने सरकारी कागज वाला नोट बदलने के लिए तिजोरी खोली थी, उस वक्त वो कागज वहां मौजूद नहीं था। उसने कागज उठा लिया। उस पर अंग्रेजी में टाइप किया हुआ लिखा था, जासूस के बच्चे, तेरे उस्ताद ने मुझे बहुत परेशान किया है। इस वक्त वो मेरी कैद में है। जो चीज वो सेठ अग्रवाल के यहाँ से उड़ाकर लाया था मैं लिए जा रहा हूँ। अगर तुम अपनी खैरियत चाहते हो तो मुझे तलाश करने की कोशिश मत करना। मेरे पीछे लगने की सजा मौत है। हमीद ने उस कागज को एहतियात से एक तरफ रख दिया और तिजोरी का पल्ला बंद करके तेजी से कमरे से बाहर निकल गया। अभी वो बरामदे में ही था कि सड़क पर एक कार के स्टार्ट होने की आवाज सुनाई दी। वो भागकर फाटक पर आया। कार पश्चिम की तरफ तेजी से चली जा रही थी। हमीद झुंझलाकर रह गया। फरीदी की कार भी बिगड़ी पड़ी थी। छोटी कार निकालने की हिम्मत नहीं पड़ी क्योंकि उस पर अभी तक हरा ही रंग चढ़ा हुआ था। आखिर बौखलाहट में उसने उसी तरफ दौड़ना शुरू कर दिया जिधर वो कार गई थी। खुशकिस्मती से थोड़ी ही दूर पर एक खाली टैक्सी खड़ी हुई मिल गई। हमीद दरवाजा खोलकर उसमें बैठ गया। कहाँ चलिएगा? ड्राइवर ने कहा।
इधर कोई चॉकलेटी रंग की कार गई है क्या? जी हाँ, अभी अभी तो गुजरी है। उसका पीछा करो। ड्राइवर ने सिर हिलाकर टैक्सी स्टार्ट कर दी। थोड़ी देर चलने के बाद एक चॉकलेटी रंग की कार दिखाई दी। उसकी रफ्तार धीरे धीरे कम होती जा रही थी। हमीद ने भी टैक्सी की रफ्तार दूरी के हिसाब से कम करा दी। कार अचानक एक गली में घूम गई। हमीद की टैक्सी जैसे ही गली के सामने पहुंची, उसने चॉकलेटी रंग की कार से एक अजीब किस्म के आदमी को उतरते देखा। हमीद ने आगे बढ़कर टैक्सी को रुकवाया और किराया देकर उतर पड़ा। गली में स्ट्रीट लाइट की हल्की धुंधली रोशनी फैली हुई थी। कार अभी तक वहीं खड़ी थी और उसमें से उतरने वाला धीरे धीरे कदम बढ़ाता हुआ आगे की तरफ जा रहा था। हमीद छिपता छिपाता उसका पीछा कर रहा था। अभी मुश्किल से सात बजे होंगे, लेकिन गली बिल्कुल सुनसान थी। कार से उतरने वाला कई गलियों से गुजरता हुआ न जाने कहां जा रहा था। फिर दूसरी सड़क पर आ गया। यहाँ स्ट्रीट लाइट की रोशनी फैली हुई थी। रोशनी में जब हमीद की नजर उस आदमी के चेहरे पर पड़ी तो वो एकदम बौखला गया। इतनी भयानक शक्ल आज तक उसके सामने नहीं गुजरी थी। उसे महसूस हुआ जैसे उसके सारे जिस्म में सनसनाहट दौड़ गई हो। जाने क्यों उसका दिल चाह रहा था कि वो वापस लौट जाए। अभी वो इसी उधेड़बुन में पड़ा हुआ था कि वो खौफनाक आदमी एक होटल में घुस गया। हमीद सोच में पड़ गया कि वो अंदर जाए या ना जाए। फिर तभी उसे अपनी इस कमजोरी पर गुस्सा आने लगा। ये क्या बेवकूफी है, आखिर खौफ की क्या वजह है? और फिर उसका काम ही ऐसा है कि किसी वक्त भी जान खतरे में पड़ सकती है। हमीद भी होटल में घुस गया। शराब और तंबाकू के धुएं की मिली जुली बू सारे कमरे में फैली हुई थी। यहाँ बहुत सारे मिडिल क्लास के बुरे लोगों का जमावड़ा नजर आया करता था। शहर के बदनाम होटलों में से ये भी एक था। यहाँ आए दिन नई वारदातें हुआ करती थी, लेकिन पुलिस ने इस मामले में आंखें बंद कर रखी थी। बात दरअसल ये थी कि उसका मालिक संतोष एक असरदार आदमी था। रोजाना बड़े बड़े अफसरों की दावतें किया करता था। ऊंची सोसाइटी में वो काफी मशहूर था। हमीद होटल के अंदर चला गया, लेकिन उसे ये सोचकर उलझन होने लगी कि वो वहां क्या करेगा, क्योंकि वहां आने वाले लोग शराबी थे। कोई शरीफ आदमी मुश्किल ही से उधर का रुख करता था।
तो यही हजरात थे जिन्होंने फरीदी की तिजोरी खोली थी। बहुत ही चालाक आदमी मालूम होता है। उसने बरामदे में इसलिए पटाखे डाल दिए थे कि आने वालों की आहट मिल सके। बहुत ही मक्कार मालूम होता है। अब हमीद उसी फिक्र में था कि उससे वो चीज किस तरह हासिल की जाए जो उसने फरीदी की तिजोरी से निकाल ली थी। लेकिन सुबह तो उसे तिजोरी में कोई चीज नहीं दिखाई दी थी। फिर आखिर उसने उसमें से क्या निकाला? तभी हमीद चौंक पड़ा। एक बैरा खामोशी से उसकी मेज के करीब आ गया था। बियर और मटन चाप, हमीद ने धीरे से कहा। बैरा उसे कोई अनाड़ी पीने वाला समझकर मुस्कुराता हुआ चला गया। कुछ पलों के बाद वो एक ट्रे में गोल्डन ईगल की एक बोतल और कुछ मटन चाप लेकर वापस आया। साहब, अगर कॉकटेल पिए तो लाऊं, टमाटर की है और अभी तैयार हुई है, बैरे ने मेज पर ट्रे को रखते हुए धीरे से कहा। नहीं, हमीद ने कहा और बोतल उठाकर देखने लगा। बैरे ने बोतल उसके हाथ से लेकर कॉग निकाला और मेज पर रखकर गिलास आगे सरका दिया। कुछ और साहब, उसने झुककर कहा। नहीं, हमीद ने कहा और गिलास में बियर उड़ेलने लगा। उसका हाथ कांप रहा था। उसने कनखियों से उस खौफनाक आदमी की तरफ देखा जो आंखें बंद किए कुर्सी पर बैठा हुआ था। हमीद अपना गिलास भरकर उसमें नाचते हुए बुलबुलों को गौर से देखने लगा और धीरे धीरे मटन चाप खाने लगा। गिलास ज्यों का त्यों भरा हुआ रखा था, पीने की हिम्मत नहीं पड़ रही थी। थोड़ी देर बाद बैरा फिर इधर से गुजरा। ए बैरा, बिल लाओ, हमीद ने उसे रोक कर कहा। क्यों साहब, क्या कसूर हुआ? नहीं भाई, इसमें कसूर की क्या बात है, अभी तो आपकी सब चीजें रखी हुई हैं। तुम्हें इससे क्या? बहुत बेहतर हुजूर। बैरा बिल लेकर वापस आया। हमीद ने प्लेट में कुछ नोट रख दिए। बैरा सलाम करके चला गया। हमीद ने सिगरेट सुलगाई और कुर्सी से टेक लगाकर मुंह से धुएं के छल्ले निकालने की कोशिश करने लगा। भयानक चेहरे वाला अचानक चौंक कर काउंटर की तरफ देखने लगा, जहां एक आदमी खड़ा बारमैन से बातें कर रहा था। वो भी उठकर उसकी तरफ चला गया। आदमी के करीब खड़े होकर उसने गरजदार आवाज में कहा, बिल। बारमैन ने एक बैरे को आवाज दी। साहब का कितना हुआ? उसने बैरे से पूछा। अस्सी, बैरे ने कहा। खौफनाक चेहरे वाला पचास पचास के दो नोट काउंटर पर रखकर वापस होने के लिए मुड़ा। साहब बाकी रुपए तो लेते जाइए, बारमैन बोला। बाकी तुम्हारी बख्शीश, भयानक चेहरे वाले ने भर्राई हुई आवाज में कहा।
अभी वो होटल के बाहर कदम नहीं निकाल पाया था कि एक पहलवान सरीखे आदमी ने उसका हाथ पकड़ लिया। खौफनाक चेहरे वाले ने उसे इस तरह घूरा जैसे कच्चा खा जाएगा। पहलवान आदमी मुस्कुराया और उसका हाथ पकड़कर लाउंज की तरफ ले जाने लगा। भयानक चेहरे वाला बहुत सुकून के साथ जा रहा था। थोड़ी देर बाद हमीद भी उठकर लड़खड़ाता हुआ और हिचकियां लेता हुआ लाउंज में घुस गया। वे दोनों आमने सामने बैठे एक दूसरे को घूर रहे थे। हमीद ने एक भोंडा सा गाना गाना शुरू कर दिया। आदमी ने आकर उसकी गर्दन दबोच ली। क्यों हुल्लड़ मचाता है, उसने कहा। हम गाना गाती हैं भाई, हम तुमको भी सुनाएगी। हमीद ने हिचकी ली और शराबी का किरदार निभाना शुरू कर दिया। मालूम होता है बहुत चढ़ गई है, उसने कहा। कहाँ चढ़ गई है? हमीद ने नीचे से ऊपर तक अपना जिस्म टटोलते हुए कहा। वाह बेटा, पहलवान आदमी हंस पड़ा और हमीद बेसुध होकर एक सोफे पर गिर गया। ऐसा मालूम होता था जैसे वो बिल्कुल बेहोश हो गया हो, लेकिन हिचकियां बदस्तूर जारी थी। पहलवान आदमी फिर भयानक चेहरे वाले के पास जा बैठा। तुमने मनी बैग उड़ाया तो बहुत सफाई से, मगर उस्तादों की नजर से कहाँ छुप सकते हो, उसने कहा। अच्छा जी, भयानक चेहरे वाला बोला। आदमी ठीक ठाक मालूम होते हो। तो फिर निकालो, आधे आधे की रही, पहलवान आदमी ने कहा। भयानक चेहरे वाला हंसने लगा। तुम न जाने कैसी बातें कर रहे हो, तलाशी ले लो मेरे यार, तुझे धोखा हुआ है, भयानक चेहरे वाले ने कहा। दूसरे आदमी ने अच्छी तरह उसकी तलाशी ली। वो खड़ा मुस्कुराता रहा। सचमुच मुझे धोखा हुआ, उसने बैठकर शर्मिंदगी से कहा। अच्छा अब देख, ये रहा मनी बैग। भयानक चेहरे वाले ने न जाने कहां से मनी बैग निकालकर उसके चेहरे के सामने नचाते हुए कहा। अचानक पहलवान आदमी ने पिस्तौल निकाल लिया। खबरदार, मनी बैग मेरे हवाले कर दो, मैं जासूस हूं। अबे जा, तेरे जैसे बहुत से जासूस देखे हैं। अभी अभी एक जासूस के पट्टे को उल्लू बनाकर आ रहा हूं। अबे पहले अपनी सूरत तो देख। भयानक चेहरे वाले ने उसका पिस्तौल वाला हाथ पकड़कर उसकी कनपटी पर इतनी जोर का घूंसा मारा कि पिस्तौल उसके हाथ में आ गया और वो आदमी एक तिनके की तरह उछलकर दूर जा गिरा। भयानक चेहरे वाले ने क्या कहा लगाया, फिर वो धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ा। पहलवान आदमी अभी तक चारों खाने चित फर्श पर पड़ा हुआ था। उठ मेरे लाल, भयानक चेहरे वाला पुचकारता हुआ बोला, चल तुझे दूध पिला लाऊं।
पहलवान आदमी भीगी बिल्ली की तरह चुपचाप उठ बैठा। मैंने अभी तक ये भी नहीं देखा कि इसमें है कितना, भयानक चेहरे वाले ने मनी बैग खोलते हुए कहा। ओहो, सिर्फ दो सौ रुपए। कोई गरीब आदमी मालूम होता है, बेचारे का मनी बैग फिर उसकी जेब में रख देना चाहिए। क्यों, वापस क्यों करोगे? पहलवान आदमी बोला। हमें मैं कोई मामूली चोर उचक्का या गिरहकट नहीं हूं। इतनी छोटी छोटी रकम तो मैं मोहल्ले के लौंडों को बांट देता हूं। यार, तुम तो बड़े काम के आदमी मालूम होते हो। चलो तुम्हें अपने उस्ताद से मिलाऊं। वो भी तेरी ही तरह लौंडा होगा। है तो लौंडा ही, पर बड़ा भयानक है। अबे जा, कुछ तो होगा ही, तभी तो तेरा उस्ताद है। अच्छा चल, अब उसका रुपया उसकी जेब में डाल दे, वरना बेचारा मुफ्त में परेशान होगा। वाकई तुम अजीब आदमी हो। अच्छा अब बातें मत बनाओ, उसने दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए कहा। वो हमीद के करीब रुक गया और उसे एक ठोकर मारते हुए बोला, देख लिया मेरा नमूना, चींटी की तरह मसल कर रख दूंगा, कहकर वो लाउंज के बाहर चला गया। पहलवान आदमी भी उसके साथ था। हमीद थोड़ी देर तक उसी तरह बेसुध पड़ा रहा। उसका दिल धड़क रहा था। उसने अच्छी खासी बेवकूफी की थी। तिजोरी में उसने जो खत पाया था उससे साफ जाहिर होता था कि तिजोरी खोलने वाला उसे अच्छी तरह जानता है। ऐसी सूरत में उसे बगैर भेस बदले उसके सामने हरगिज नहीं आना चाहिए था। ऐसी ताकत रखने वाला आदमी आज तक उसकी नजरों से नहीं गुजरा था। उसका घूंसा था या बिजली के करंट का धक्का जिसने इतने इतने लंबे तगड़े आदमी को इतनी दूर उछाल दिया था। खुद उसने कई बार उठना चाहा, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ी। उसको डर लग रहा था कि कहीं फिर उससे मुठभेड़ ना हो जाए। आज से पहले उसके दिल में कभी इतनी बुजदिली के ख्याल नहीं पैदा हुए थे। लगभग आधे घंटे के बाद वो हिम्मत करके उठा। धीरे धीरे शराबियों की तरह लड़खड़ाता हुआ बाहर निकला। पिंडली की चोट लंगड़ाने पर मजबूर कर रही थी। बहरहाल उस वक्त हमीद की हालत किसी फूहड़ किस्म के शराबी किसी हो रही थी। वे दोनों वहां नहीं थे। हमीद सड़क पर आ गया और टैक्सी करके घर पहुंचा। सबसे पहले वो तिजोरी वाले कमरे में गया। एक चीज अभी तक उसके जहन में घूम रही थी और वो ये कि आखिर तिजोरी में से क्या चीज गायब हुई। उसने तिजोरी को देखना शुरू किया।
नीचे के खाने में गौर से देखने पर उसे एक जगह एक पतली सी फांक नजर आई। उसी के करीब एक कील निकली हुई थी। हमीद उस पर हल्के हल्के उंगली फेरने लगा। शायद उस कील पर दबाव पड़ गया। तभी एक खटका हुआ और वो फांक फैलने लगी। ये तिजोरी का एक गुप्त जगह थी। हमीद ने उसमें हाथ डाल दिया। वो खाली थी। हमीद सोचने लगा, जरूर यहीं से वो कोई चीज ले गया है। फरीदी ने आज तक उसे इस गुप्त जगह के बारे में नहीं बताया था। हालांकि तिजोरी की चाबी ज्यादातर उसी के पास रहा करती थी। हमीद ने तिजोरी बंद कर दी। उसके बाद उस कमरे में ताला डालकर अपने कमरे में आ गया। फरीदी के अचानक गायब हो जाने की वजह से सारे नौकर परेशान नजर आ रहे थे। घर पर एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था। कभी कभी कुत्तों के भौंकने की आवाजें कंपाउंड में गूंज उठती थी। हमीद खाना खाने जा ही रहा था कि शहनाज आ गई। कहिए हमीद साहब, खैरियत तो है? ये फरीदी भाई का क्या मामला है? मुझे अभी अभी मालूम हुआ है, शहनाज ने पूछा। मामला इतना छोटा नहीं कि जल्दी से सब बता सकूं। बैठो, खाना खाओ, सब कुछ बताता हूं, हमीद ने कहा। खाना खाकर आई हूं, शहनाज ने कहा। थोड़ा और सही? नहीं। ठीक है, तुम्हारी खुशी। आप तो जरा सी बात पर मुंह फुला लेते हैं, शहनाज तुनक कर बोली। तुम गलत समझी, मुझे जरा बड़े निवाले खाने की आदत है, इसलिए मुंह फूल गया। तो आखिर आप इस तरह मुंह बिगाड़ कर क्यों बातें कर रहे हैं? क्या आज लड़ने का इरादा करके आई हो? लीजिए साहब, चली जाती हूँ, शहनाज उठते हुए बोली। अरे अरे नहीं भाई, हमीद ने उठकर उसका बाजू पकड़ लिया। नहीं, मैं काफी दिनों से देख रही हूँ कि आपको मेरी सूरत देखकर कुछ झुंझलाहट सी महसूस होती है। तो मैंने क्या कह दिया बाबा? हमीद अपने माथे पर हाथ फेरता हुआ बोला। कुछ नहीं, आप तो बड़े भोले हैं। नहीं, मैं उल्लू का पट्टा हूं। क्यों अपने मुंह मियां मिट्ठू बन रहे हैं? शहनाज हंसते हुए बोली। खैर तुम्हें हंसी तो आई, हमीद ने कहा। खाना खा चुकने के बाद हमीद ने पूरी कहानी शहनाज को सुना दी, लेकिन अपने और फरीदी के डाका डालने के बारे में नहीं बताया। क्या बताऊं, मैंने आज तक इतना भयानक चेहरा नहीं देखा, हमीद बोला। कहीं वे फरीदी साहब ही ना हो, क्या आप कर्नल प्रकाश वाला केस भूल गए? शहनाज ने कहा।
ख्याल तो मुझे भी आया था, लेकिन ये नामुमकिन है। फरीदी साहब भेस जरूर बदल सकते हैं, लेकिन वो इतनी ताकत कहाँ से लाएंगे? सोचकर हैरत होती है भाई। उसका घूंसा पड़ते ही वो इस तरह उछला था जैसे रबड़ की गेंद। वाकई हैरत की बात है। और तो और ये देखो, हमीद ने अपनी टांग दिखाते हुए कहा, जालिम ने एक टोक ठोकर मुझे भी मारी, ये देखो पिंडली सूज गई है। भाई खुदा के लिए आप उसका पीछा मत कीजिए। जो कुछ हुआ मेरी बेवकूफी से हुआ। जब मैं ये जानता था कि वो मुझे पहचानता है तो मुझे बगैर भेस बदले उसके पीछे जाना ही नहीं चाहिए था। तो इसका ये मतलब है कि आप उसका पीछा नहीं छोड़ेंगे? इरादा तो यही है, हमीद ने कहा। आखिर क्यों? इसलिए कि फरीदी साहब को उसी ने गायब किया है। भाई मेरा दिल तो कहता है कि वे फरीदी साहब हैं, शहनाज बोली। ये भी नामुमकिन है, हमीद ने कहा। मुझसे ज्यादा फरीदी साहब को कौन जानता है, वे इतने ताकतवर बिल्कुल नहीं हैं। अच्छा खैर छोड़िए इन बातों को, आपके ऊपर तो हर वक्त जासूसी का भूत सवार रहता है, शहनाज बोली। अच्छा तो आओ प्यार की बातें करें, हमीद ने कहा। अच्छा बस बस रहने दीजिए, शहनाज ने खिसियानी हंसी के साथ कहा। मैंने कब कहा था? तुम कहो या ना कहो, हर औरत मर्द से हर वक्त सिर्फ अपने लिए कुछ ना कुछ सुनना चाहती है, हमीद ने कहा। आखिर आप फिलोसफर कब से हो गए हैं? शहनाज ने पूछा। फरीदी की आदत ने मुझे ना जाने क्या क्या बना दिया है। अच्छा छोड़िए इन बातों को, शहनाज बोली। आखिर फरीदी साहब शादी क्यों नहीं करते? उन्हें औरत से ज्यादा अपना फन प्यारा है। ये कुछ फरीदी ही पर दारोमदार नहीं, हर फनकार शादी से घबराता है। वो औरतों से दोस्ती तो कर सकता है, लेकिन किसी औरत से शादी करना उनको पसंद नहीं। आखिर इसकी वजह? शहनाज बोली। भाई आटे दाल का चक्कर और क्या। हमीद ने जनाना लहजे में कहना शुरू किया। आज साड़ी नहीं है, कल ब्लाउज कम हो गए, ये लिपस्टिक अच्छी नहीं, मैं तो क्यूटिकोरा पाउडर इस्तेमाल करूंगी। नन्हे मियाँ के जूते फट गए, मुन्ने मियाँ को जुकाम हो गया, मुन्नी को छींकें आ रही हैं। शहनाज हंसने लगी। शायद आपको भी अपना फन बहुत ज्यादा प्यारा होगा, शहनाज बोली। मुझे नहीं तो मैं इस डिपार्टमेंट में फन के लिए झक नहीं मार रहा। इस किस्म की बेवकूफियां फरीदी जैसे लोग ही करते हैं।
फिर आखिर आप किस लिए इस डिपार्टमेंट में आए हैं? औरत के लिए, हमीद ने कहा। क्या मतलब? शहनाज चौंक कर बोली। कोई खास मतलब नहीं, किसी बेकार आदमी को तो कोई अपनी बेटी देता नहीं। ओह मेरा दिल, तब तो वो आदमी का पट्टा है, हमीद ने जल्दी से कहा। आखिर क्यों? इसलिए कि आप मुझसे दूर दूर रहते हैं। हमीद कुछ कहने ही वाला था कि एक नौकर हाथ में लिफाफा हुए कमरे में आया। अभी अभी एक आदमी दे गया है, नौकर ने लिफाफा हमीद को देते हुए कहा। लिफाफे पर उसका नाम लिखा हुआ था। हमीद ने खत को, जो अंग्रेजी में टाइप किया हुआ था, लिफाफे से निकालकर पढ़ना शुरू कर दिया। मैं दोबारा तुमको चेतावनी दे रहा हूं कि मेरे पीछे मत लगो, वरना अंजाम के जिम्मेदार तुम खुद होगे। तुम मुझे गिरफ्तार नहीं कर सकते क्योंकि मेरे खिलाफ तुम्हारे पास किसी किस्म का कोई सबूत नहीं। तुम्हारे उस्ताद खैरियत से हैं। मेरा जो मकसद था हल हो गया। मुझे तुमसे या उनसे कोई दुश्मनी नहीं। मैं उन्हें जल्द छोड़ दूंगा। उन्हें मेरे खिलाफ कोई शिकायत नहीं। अगर मैं उन्हें उस वक्त गायब ना कर देता तो वे कत्ल कर दिए जाते। तुम दोनों की करतूतें मैं अच्छी तरह जानता हूँ। तुम्हारे उस्ताद का हमलावर वही था जिसने सेठ अग्रवाल पर गोली चलाई थी। वो आज भी फरीदी की तलाश में है। अगर तुम में थोड़ी सी भी अक्ल हो तो अब मेरा पीछा मत करना। मैं इतना बेवकूफ नहीं हूँ। इससे ज्यादा मुझे अब कुछ नहीं कहना। हमीद ने खत पढ़कर शहनाज की तरफ बढ़ा दिया। खत पढ़ते ही शहनाज के चेहरे पर घबराहट पैदा हो गई। तो फिर अब आपका क्या इरादा है? शहनाज बोली। अरे ऐसे ऐसे बहुत देखे हैं। शेर ताकत से मारता है और गीदड़ मक्कारी से। ऐसा फंसाऊंगा बेटे को कि जिंदगी भर याद करेगा। तो आप उसका पीछा करेंगे क्या? हाँ बिल्कुल। और मेरा कहना भी नहीं मानेंगे? बस इसीलिए तो फरीदी साहब शादी नहीं करते। औरत मर्द की सबसे बड़ी कमजोरी है। खैर जो आपका दिल चाहे कहिए, शहनाज ने कहा। अगर आपने मेरा कहना नहीं माना तो अच्छा नहीं होगा। मालूम होता है कि तुम भी उससे मिली हुई हो। देखिए मजाक में मत टालिए, शहनाज ने कहा। अब मुझे भी जबरदस्ती करनी पड़ेगी। वो जबरदस्ती किस तरह की होगी? हमीद ने मुस्कुराकर कहा। वो भी देख लीजिए।
तो इसका मतलब यह है कि तुम नहीं चाहती कि मेरी जान खतरे में पड़े। शहनाज ने हूं में सिर हिला दिया। आखिर क्यों? बस यूं ही। कोई वजह? नहीं बताती वजह। तो हम भी नहीं बाज आते। अगर नहीं बाज आते तो मैं जहर खा लूंगी। तो क्या वाकई तुम मुझे इतना ही चाहती हो? ये मैंने कब कहा है? खैर, तुम अपनी जुबान से कभी कहोगी भी नहीं। शहनाज के होंठों पर शरारती मुस्कुराहट नाचने लगी। ओह, ग्यारह बज गए, शहनाज ने घड़ी की तरफ देखते हुए कहा, अब चलना चाहिए। वो तो ठीक है, मगर क्या पैदल जाओगी? अब इस वक्त शायद करीब कोई सवारी भी नहीं मिल सके। फरीदी साहब की कार बिगड़ी पड़ी है, कल उसे वर्कशॉप भिजवा दूंगा। तो क्या हुआ? शहनाज ने कहा, टहलती हुई चली जाऊंगी। मैं इसे ठीक नहीं समझता, चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूं। नेकी और पूछ पूछ, शहनाज ने उठते हुए कहा। तो क्या इसी तरह चलिएगा? पहले जरा चेस्टर नहीं अल्स्टर पहन लीजिए, बहुत सर्दी है। अच्छा भाई। दोनों धीरे धीरे बैली रोड की तरफ चल दिए। सड़क पर बिल्कुल सन्नाटा था। थोड़ी ही दूर चले होंगे कि पीछे से एक टैक्सी आ गई। हमीद ने आवाज देकर उसे रुकवाया। वाकई तुम बड़ी खुशकिस्मत हो कि इस वक्त टैक्सी मिल गई। बैली रोड, शहनाज ने टैक्सी में बैठते हुए कहा और फिर खिड़की से सिर निकालकर बोली, देखिए जो कुछ मैंने कहा उसके खिलाफ ना होने पाई। अच्छा, हमीद ने कहा, good night. Good night. Taxi चल पड़ी। बैली रोड पर पहुंचकर ड्राइवर ने पूछा, किधर? मकान नंबर पंद्रह सौ तीस, शहनाज ने बताया। टैक्सी शहनाज के मकान के सामने रुक गई। ड्राइवर ने उतरकर दरवाजा खोला और शहनाज टैक्सी से बाहर आई। ये लो, शहनाज ने पर्स से एक नोट निकालकर उसे देते हुए कहा, मैं किराया नहीं लेता। शहनाज चौंक पड़ी। उसने नीचे से ऊपर तक उसे देखा। ये एक लंबा तगड़ा आदमी था। उसने अपने चेस्टर के कॉलर कान के ऊपर तक खड़े कर रखे थे और कैप चेहरे पर झुका रखी थी। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझी, शहनाज ने उसे घूरते हुए कहा। मेरी मजदूरी सिर्फ इतनी है कि आप सार्जेंट हमीद को मेरा पीछा करने से किसी तरह रोक दीजिए, वरना मुफ्त में उसकी जान जाएगी। तो क्या आप तो क्या आप शहनाज ने कांपते हुए कहा। जी हाँ, मैं वही हूँ जिसका जिक्र आपसे हमीद ने किया था। वो बोला, मुझसे डरने की जरूरत नहीं, मैं जबरदस्ती किसी को परेशान नहीं करता, लेकिन अपने रास्ते में आए हुए आदमियों को माफ कर देना मेरे बस से बाहर होता है। अच्छा, अब जाइए, हमीद को अच्छी तरह समझा दीजिएगा। Good night. उसने कार स्टार्ट की। शहनाज हैरत से खड़ी तेजी से जाती हुई टैक्सी को देख रही थी।
दूसरे दिन हमीद थोड़ी देर से दफ्तर पहुंचा। अभी वो बैठने भी नहीं पाया था कि चीफ इंस्पेक्टर ने उसे अपने कमरे में बुलवा लिया। आज तुम देर से आई? जी हाँ, देर हो गई। बात यह है कि कल देर रात तक एक आदमी का पीछा करता रहा। किस केस के सिलसिले में? उन्हीं अजीबोगरीब डाकुओं के केस के सिलसिले में। मेरे ख्याल से तो अभी मैंने ये केस किसी के सुपुर्द नहीं किया। क्या बताऊं, फरीदी साहब के इस तरह गायब हो जाने से मैं बहुत परेशान हूं, और कहीं तुम्हारे भी गायब हो जाने से हम सब लोग ना परेशान हो जाएं, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। तुम लोगों का इस तरह बगैर कुछ कहे सुने कोई काम शुरू कर देना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, और फरीदी को तो जैसे इसका खब्त हो गया है। खैर ये देखो। चीफ ने एक कागज हमीद की तरफ बढ़ा दिया जिसके ऊपर किसी की उंगलियों के निशान थे। क्या तुम इन्हें पहचान सकते हो? चीफ ने पूछा। हमीद थोड़ी देर तक उन निशानों को देखता रहा, फिर कहा, जी नहीं, और चीफ की तरफ सवालिया निगाहों से देखने लगा। चीफ ने घंटी बजाई। एक सार्जेंट कमरे में दाखिल हुआ। ए दो सौ सात। सार्जेंट चला गया। थोड़ी देर बाद उसने चमड़े का एक थैला लाकर मेज पर रखा। चीफ ने थैला खोलकर मेज पर उलट दिया। बहुत से कागज मेज पर बिखर गए। उसने उनमें से एक कागज निकाला। उस पर उंगलियों के निशान थे। उसने वो कागज भी हमीद की तरफ बढ़ाते हुए कहा, दोनों को मिलाओ। दोनों एक ही आदमी की उंगलियों के निशान मालूम होते हैं, हमीद ने गौर करते हुए जवाब दिया। जानते हो किसकी उंगलियों के निशान हैं? चीफ ने कहा। हमीद का दिल धड़कने लगा। वो सोचने लगा, कहीं ये निशान तिजोरी पर से तो नहीं मिल गए। अगर ऐसा है तो बुरे फंसे। उसने चीफ के चेहरे को गौर से देखा। वो मुस्कुरा रहा था। हमीद को ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके दिमाग पर घूसा मार दिया हो। चीफ उसके चेहरे की बदलती हुई रंगत देखकर बोला, घबराओ नहीं, सब खैरियत है, फरीदी जिंदा है, चीफ ने कहा। खुदा करे ऐसा ही हो। देखो, फरीदी की एप्लीकेशन एक महीने की छुट्टी के लिए आई है। चीफ ने एक कागज उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। ये निशान मैंने इसलिए हासिल किए हैं क्योंकि एप्लीकेशन टाइप की हुई है और उस पर फरीदी के दस्त दस्तखत भी नहीं है, इसलिए मुझे ख्याल पैदा हुआ कि शायद ये भी बदमाशों की कोई चाल है, इसलिए इस पर उंगलियों के निशान देखने की जरूरत पड़ गई। मेरा ख्याल है कि फरीदी चुपचाप छानबीन कर रहा है और ये मामला ही ऐसा है कि वो पता लगाए बगैर बैठ नहीं सकता।
हमीद के जहन में एक भयानक चेहरा नाचने लगा। वो सोचने लगा कि ये भी उसकी चाल मालूम होती है, वरना फरीदी साहब तो गायब होने के बाद अपनी परछाई तक से भड़कते हैं। ऐसी सूरत में उनका बाहर से छुट्टी की एप्लीकेशन देकर जताना कि मैं यहाँ मौजूद हूँ कोई मानी नहीं रखता। एप्लीकेशन में ये भी नहीं लिखा था कि वो भेजी कहाँ से गई है। अगर खुद फरीदी साहब का इरादा छुपकर काम करने का होता तो वे कभी छुट्टी की एप्लीकेशन नहीं देते, क्योंकि उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया था। बहरहाल हालात अच्छे नहीं हैं, चीफ ने कहा। जी हाँ। अच्छा, कल रात तुम पीछा किसका कर रहे थे? एक बहुत ही भयानक आदमी का, जिसे मैंने नॉवल्टी में देखा था। नॉवल्टी? वही जिसका मालिक संतोष है? जी हाँ। उस पर तो कई दिनों से हम लोगों की नजरें हैं, लेकिन कभी ऐसा बहाना हाथ नहीं आया कि उसका कुछ किया जा सके। वो अय्याशी का एक खुला अड्डा है, पर ऐसा कोई सबूत नहीं मिलता जिसकी बुनियाद पर कोई कार्रवाई की जा सके। दरअसल यही चीज मुझे वहां ले गई थी। मुझे शक है कि इस होटल में अय्याशी से भी ज्यादा भयानक कोई काम होता है। मेरे पास इसका सबूत नहीं है, लेकिन मेरा दिल कहता है कि इन वारदातों के सिलसिले में इस होटल का भी कोई ना कोई हिस्सा जरूर है, हमीद ने कहा। एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि फरीदी के गायब होते ही अचानक ये वारदातें होनी क्यों रुक गई, जबकि लगातार ये सिलसिला जारी था, चीफ ने कहा। हमीद फिर बौखला गया। मेरे ख्याल से तो इससे यही मालूम होता है कि फरीदी के गायब होते ही मामला खुफिया पुलिस के सुपुर्द कर दिया गया है। अच्छा, एक और चीज मेरी समझ में नहीं आ रही, चीफ ने कहा, कि आखिर फरीदी की एप्लीकेशन पर उसके साइन क्यों नहीं है। एक जाहिल से जाहिल आदमी भी ये जानता है कि टाइप की हुई बगैर साइन की एप्लीकेशन मंजूर नहीं हुआ करती। मेरा ख्याल है कि इस दरख्वास्त के सिलसिले में उसके साथ कोई जबरदस्ती की गई है। फरीदी ने जानबूझकर साइन नहीं किए ताकि हमारा ध्यान खास तौर पर उसकी तरफ ना हो। मेरा दिल कहता है कि वो किसी मुसीबत में है। ये तो मैं भी सोच रहा हूं, हमीद ने कहा। सिर्फ सोचने से काम नहीं चलेगा हमीद, हमें इसके लिए कुछ करना चाहिए। अभी तक जो कुछ भी हुआ है मुझे उससे तसल्ली नहीं है। अभी तक सिर्फ इतना ही मालूम हुआ है कि वारदात वाली रात को पुलिस की वो गाड़ी स्टेशन के फाटक पर देखी गई थी जिसे डाकू उड़ा ले गए थे। जो शख्स गाड़ी को चला रहा था उसके बारे में सुनने में आया है कि वो इस तस्वीर से बहुत मिलता जुलता है। चीफ ने मेज के दराज से एक तस्वीर निकालकर हमीद की तरफ बढ़ाते हुए कहा, अरे ये तो वही है, हमीद के मुंह से निकल गया। कौन? रात जिसका मैं पीछा कर रहा था।
बहुत अच्छे, चीफ इंस्पेक्टर खुशी से चीखा। तो क्या वो तुम्हें नॉवेल्टी में मिला था? जी हाँ। तो ये कहो कि सचमुच नॉवेल्टी आजकल बदमाशों का अड्डा बना हुआ है, चीफ ने कहा। जानते हो ये कौन है? हमीद ने कहा, जी नहीं। दिलावर खान, मशहूर पेशेवर कातिल। इसने बहुत से खून किए हैं। दस साल हुए ये अफगानिस्तान भाग गया था, उसके बाद से लापता रहा। अचानक फिर दिखाई दिया। ये बताओ कि तुमने उसके घर का भी पता लगाया या नहीं? इसकी नौबत ही नहीं आ पाई। ये शायद मुझे पहचानता था। उसके बाद हमीद ने होटल की सारी कहानी सुना दी। भाई, वो बहुत ताकतवर आदमी है। एक बार उसने सिर्फ एक घूंसे में एक आदमी की जान ले ली थी। खैर, अगर वाकई वो इस शहर में मौजूद है और इन वारदातों में उसका भी हाथ है तो फिर वो बचकर नहीं जा सकता। चीफ ने घंटी बजाई। एक आदमी अंदर आया। इंस्पेक्टर बनर्जी को बुलाओ, चीफ ने कहा। इंस्पेक्टर बनर्जी को आता देखकर हमीद खड़ा हो गया। आज आपको दिल्ली एक्सप्रेस देखना है, चीफ ने सब इंस्पेक्टर बनर्जी से कहा। जी हाँ, मैं जा ही रहा था, सब इंस्पेक्टर बनर्जी अंग्रेजी में बोला। लेकिन साहब, मुझे कोई ऐसा आदमी दीजिए जो वाकई काम का हो। हमीद को ले जाइए। बेहतर है, सब इंस्पेक्टर ने हमीद की तरफ देखते हुए कहा। दिल्ली एक्सप्रेस के आने में अभी काफी देर थी। हमीद और सब इंस्पेक्टर बनर्जी प्लेटफॉर्म पर टहलने लगे। तभी हमीद एक आदमी को देखकर ठिठक गया। वो कोई मारवाड़ी सेठ था। उसका सामान प्लेटफॉर्म पर रखा हुआ था। शायद वो भी दिल्ली एक्सप्रेस के इंतजार में था। हमीद को अच्छी तरह याद था कि उसने उसे पिछली रात को नॉवेल्टी में देखा था। उसे देखते ही हमीद के जहन में फौरन ख्याल आया कि वो क्यों ना आज इस मारवाड़ी के भेस में होटल जाए। उसके अंदाज से मालूम होता था कि ये मारवाड़ी उस होटल का कोई पुराना ग्राहक है, क्योंकि पिछली रात वो काफी देर तक होटल के मैनेजर से बातें करता रहा था और दोनों बहुत घुल मिलकर बातें कर रहे थे। हमीद सोचने लगा कि जरूर ये कोई लंबा सफर करने जा रहा है, तभी तो उसके साथ इतना सामान है। मगर ये कैसे समझ लिया जाए कि वो खुद सफर करेगा? शायद वो किसी को भेजने आया हो। हमीद की नजरें अब भी उस मारवाड़ी सेठ पर थी। उसका सामान फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में रखा जा रहा था। पूरा कंपार्टमेंट रिजर्व था। हमीद ने रिजर्वेशन चार्ट पढ़ा। डिब्बा बंबई के लिए रिजर्व हुआ था। मारवाड़ी को उस डिब्बे में बैठे देखकर हमीद की जान में जान आई। वो रात के लिए प्रोग्राम बनाने लगा। थोड़ी देर बाद इंजन ने सीटी दी और ट्रेन धीरे धीरे चलने लगी। कहिए साहब, सब ठीक था? हमीद ने सब इंस्पेक्टर से पूछा।
ठीक ही था, सब इंस्पेक्टर बनर्जी ने कहा। आज हमीद के लिए इस वक्त स्टेशन आना बहुत ही अच्छा साबित हुआ। हमीद जब शाम को घर लौटा तो शहनाज को इंतजार करते पाया। हमीद को देखते ही वो उछल पड़ी। रात की बात इतने चुपके चुपके बताने लगी जैसे उसे डर हो कि कहीं वो खौफनाक चेहरे वाला यहीं आसपास छुपा हुआ उसकी बातचीत ना सुन रहा हो। मैंने खुद ही अपना फैसला बदल दिया है, कौन अपनी जान खतरे में डाले, हमीद ने कहा। मुझे पूरा यकीन है कि फरीदी साहब खैरियत से हैं और चुपचाप अपना काम कर रहे हैं, शहनाज ने कहा। मैं तो अब तंग आ गया हूं, खुद तो जबरदस्ती खतरे में फांद पड़ते हैं और साथ ही साथ मुझे भी लपेटते हैं, हमीद ने मुंह बनाते हुए कहा। और फिर बाद में शिकायत करते हैं कि तुमने मेरी थोड़ी सी भी परवाह नहीं की। मैं तो बहुत जल्द इस सर्विस से इस्तीफा दे दूंगा। मेरे पास इतना रुपया इकट्ठा हो गया है कि आसानी से कोई बिजनेस कर सकता हूं। बस बनाने लगे हवाई किले, शहनाज हंसकर बोली। कितना पैसा इकट्ठा कर लिया है आपने? आपकी तनख्वाह है ही कितनी? मेरे पास एक लाख रुपए हैं। एक लाख? कहाँ डाका मारा था? एक बार एक केस के सिलसिले में मैंने और फरीदी साहब ने साधु बनकर दो लाख रुपए कमाए थे। तो उसमें से एक लाख रुपए आपको मिले थे? नहीं, पूरे दो लाख। फरीदी साहब इस तरह की रकम नहीं रखते, और फिर उन्हें कमी किस बात की है? लखनऊ के शाही खानदान से ताल्लुक रखते हैं, करोड़ों रुपए की जायदाद है। तो बाकी एक लाख क्या हुए? एक लाख तो अलग है, उनको तो मैं हाथ तक नहीं लगाता। बाकी एक लाख में से सिर्फ पचास हजार रह गए हैं। पचास हजार? बाकी का क्या हुआ? कमाल कर दिया। अरे भाई, खर्च हो गए। भला कोई हिंदुस्तानी जासूस सिर्फ तनख्वाह के बल पर इतनी नवाबी कर सकता है क्या? तो ये कहिए कि आप भीख के पैसों से मजे कर रहे हैं। भीख के क्यों? भीख नहीं तो और क्या? साधु और फकीरों को भीख नहीं दी जाती तो और क्या? बेचारे गरीबों की गाड़ी कमाई को आप लोगों ने धोखा देकर लूट लिया। ऐसा तो नहीं है, हमीद ने कहा। वो महारानी साहिबा का तोहफा था। चार साल हुए हम लोग एक कातिल की तलाश में बनारस गए। वहां पता चला कि वो एक बहुत बड़े गिरोह का सरगना है और ये भी मालूम हुआ कि वो और उसके साथी साधुओं के भेस में रहते हैं। इसलिए हम लोगों ने अपना जाल फैलाना शुरू कर दिया। फरीदी की कारस्तानियों की वजह से हम लोग बहुत जल्द मशहूर हो गए। एक बार फरीदी ने कमाल कर दिया। रात का वक्त था। फरीदी के दरबार में अकीदतमंदों का जमघट था।
तभी जोर की आंधी चली, सारे चिराग बुझ गए, लेकिन फरीदी साहब का चेहरा अंधेरे में जगमगाता रहा। बस फिर क्या था, नारे गूंजने लगे। आंधी खत्म हो जाने के बाद चिराग दोबारा जलाए गए थे। अब उनका चेहरा अपनी असली हालत में आ गया था। उस दिन के बाद से सारा बनारस उलट पड़ा। दूर दूर से लोग दर्शन के लिए आने लगे। रोजाना हजारों रुपए की भेंट चढ़ती थी, लेकिन फरीदी साहब सबको वापस कर देते थे। एक दिन महारानी साहिबा उनके दर्शन को आई। बेचारी उस समय गर्भवती थी और उनका चलना मुश्किल था। उनके साथ एक ट्रेजेडी थी और वो ये कि उनका हर बच्चा मुर्दा पैदा होता था। फरीदी साहब ने उन्हें बहुत ज्यादा दुआ दी। जाते वक्त उन्होंने कुछ देना चाहा, मगर चूंकि मैं फरीदी साहब की आदत को जानता था, इसलिए मैंने उनके बोलने से पहले ही रानी साहिबा से कह दिया कि उसका नाम भी नहीं लीजिएगा, वरना महात्मा जी नाराज हो जाएंगे। महारानी साहिबा लौट गई। उनके जाने के बाद फरीदी साहब ने मुझे खूब डांटा और कहा कि ऐसी मोटी असामियों का माल जायज है। महारानी साहिबा अपने गर्भ के दिन पूरे कर रही थी। तीन चार दिन के बाद उनके बच्चा हुआ, लेकिन इस बार वो सचमुच जिंदा रहा। एक हफ्ते के बाद महाराज भी आए और हमारे महात्मा को नमस्ते करके एक कोने में चुपचाप बैठ गए। फिर डरते हुए उन्होंने सौ सौ रुपए की कई गड्डियां महात्मा के चरणों में रख दी। महात्मा ने उन्हें ठोकर मारी, लेकिन मैंने उन्हें उठाकर अपने पास रख लिया। वे वहां से मुंह लटकाकर चले गए। ये है इन रुपयों की कहानी। शहनाज बड़े गौर से सुन रही थी। आखिर उनका चेहरा चमकने कैसे लगा था? शहनाज बोली, खुद फरीदी के तैयार किए हुए एक नुस्खे की करामात थी। भाई कमाल करते हैं आप लोग भी, शहनाज ने कहा। अच्छा, फिर उस डाकू का क्या हुआ? धर लिया गया, हमीद ने कहा। भला फरीदी किसी काम में हाथ डाले और वो अधूरा रह जाए। तो बहरहाल आप लोग इस तरह अच्छी खासी दौलत पैदा कर लेते हैं, शहनाज ने कहा, और इस पर भी आप इस्तीफा देने पर तुले हुए हैं। क्या किया जाए, सुकून नहीं मिलता, हमीद बोला। अब यही देख लो कि अभी अभी दफ्तर से आ रहा हूं और फिर एक घंटे के अंदर मुझे चीफ के बंगले पर पहुंचना है। अब तुम ही बताओ, ऐसी हालत में कोई शरीफ आदमी इस तरह की नौकरी कैसे पसंद कर सकता है? क्यों, अब भी कहीं जाना है क्या? शहनाज ने कहा। कुछ नहीं मालूम, बस हुक्म मिलता है।
वाह, ये अच्छी रही, शहनाज ने कहा और फिर कुछ इधर उधर की बातें छेड़ दी। हमीद समझ रहा था कि शहनाज ये सुनकर कि अभी उसे फिर चीफ इंस्पेक्टर के यहाँ जाना है, चली जाएगी और वो इत्मीनान से आज रात के प्रोग्राम पर गौर करेगा। लेकिन शहनाज टस से मस नहीं हुई। हमीद परेशान होने लगा, आखिर किस तरह उससे छुटकारा हासिल करे। अगर उसे जरा भी शक हो गया कि वो फिर दिलावर खान के चक्कर में जा रहा है तो वो उसके लिए रुकावट पैदा करेगी। शहनाज की जबरदस्ती पर अक्सर उसे गुस्सा आने लगा था। वो सोचता था कि फरीदी वाकई बड़ा अक्लमंद है। जब महबूब के हाथों ये हाल हो जाता है तो बीवी कितनी खतरनाक साबित होती होगी। अरे भाई, जरा जल्दी खाना तैयार करो, हमीद ने नौकर को आवाज देकर कहा, मुझे जल्दी ही जाना होगा। ऐसी भी क्या जल्दी, शहनाज बोली, ड्यूटी तो पूरी ही कर आए हैं, अब जरा देर ही सही। हम लोग चौबीस घंटे ड्यूटी पर रहते हैं, हमीद ने कहा। सब कहने की बातें हैं, नहीं करने की बातें हैं। आपसे ज्यादा डरपोक आदमी मैंने आज तक देखा ही नहीं, शहनाज बोली। मुझे अफसोस है कि तुमने अपनी इतनी उम्र मुफ्त खराब की, हमीद ने कहा। क्यों? इसलिए कि तुमने अब तक डरपोक आदमी नहीं देखा। देख तो रही हूं। इतने में खाना आ गया। दोनों ने खाना खाने के बाद फिर लड़ना शुरू कर दिया। अच्छा भाई, अब चलना चाहिए, हमीद ने उठते हुए कहा। चलो तुमको तुम्हारे घर छोड़कर मैं चीफ के यहाँ चला जाऊंगा, आज गाड़ी बन गई है। हमीद ने कार निकाली और शहनाज को लेकर उसके घर की तरफ रवाना हो गया। उसे घर छोड़कर वो यूं ही बहुत देर तक सड़कों के चक्कर काटता रहा। तकरीबन आठ बजे वो घर लौटा और सीधा ड्रेसिंग रूम में घुस गया। एक घंटे के बाद जब वो वहां से निकला तो बरामदे की रोशनी बुझाकर अंधेरे में छिपता छिपाता नौकरों की नजरों से बचता हुआ सड़क पर आ गया। वो उसी दोपहर वाले मारवाड़ी सेठ के भेस में था। थोड़ी दूर पैदल चलने के बाद उसने टैक्सी की और नॉवल्टी जा पहुंचा। रोज की तरह यहाँ काफी चहल पहल थी। उसने चारों तरफ नजरें दौड़ाई, लेकिन दिलावर खां कहीं नहीं दिखाई दिया। मैनेजर ने उसे दूर से ही सलाम किया। हमीद दांत निकालकर सलाम का जवाब देते हुए एक खाली कुर्सी पर बैठ गया। उसकी नजरें हॉल में लगे हुए उसे औरत के बुत पर पड़ी, जिसके जिस्म पर आज दूसरी साड़ी लपेटी गई थी। ये बुत भी अजीबो गरीब चीज था। दूर से बिल्कुल ऐसा मालूम होता था जैसे सचमुच कोई खूबसूरत औरत खड़ी हो। रोजाना उसके कपड़े बदले जाते थे। बुत एक चार पांच फुट ऊंचे चबूतरे पर लगा था। हमीद देर तक उसे घूरता रहा। उसने बैरे से बियर लाने को कहा और ऊंघने लगा।
अभी बैरा वापस नहीं आया था कि उसे कल वाला वही पहलवान आदमी दिखाई दिया जो कल दिलावर खान के हाथ पिट गया था। वो सीधा उसी की तरफ आ रहा था। हमीद ने कोट की जेब में हाथ डालकर रिवॉल्वर को मजबूती से पकड़ लिया। ये अंदाजा तो उसने कल ही लगा लिया था कि वो भी कोई बदमाश है। उसने करीब आकर नरमी से हमीद को सलाम किया और उसके करीब ही बैठ गया। क्यों सेठ जी, आज क्या बात है, बहुत खोए खोए नजर आ रहे हो? कोई बात नहीं, हमीद ने मुस्कुराकर कहा और खांसने लगा। क्या बताऊं, हमको जुकाम हो गया है। ये तो आपकी आवाज ही बता रही है, वो बोला। मौसम ही ऐसा है। मौसम साला हरामी है, हमीद ने कहा। आज इसीलिए बियर पी रहा हूं। तुम क्या पियोगे? जो पिला दे मेरा सेठ। तुम स्कॉच पियो। उस आदमी ने दांत निकाल दिए। ये भी हमीद ने पहले ही अंदाजा लगा लिया था कि ये आदमी मारवाड़ी सेठ से काफी घुला मिला मालूम होता है, इसलिए उसने एहतियात से काम लेना शुरू कर दिया था। ए बैरा, एक बड़ा स्कॉच और सोडा लाओ। बैरा जल्दी ही स्कॉच और सोडा ले आया। दोनों पीने लगे। आज हमीद जी कड़ा करके जिंदगी में पहली बार पी रहा था। क्यों सेठ, आज खेल नहीं होगा? वो आदमी स्कॉच की चुस्की लेकर बोला। नहीं भाई, आज तबीयत ठीक नहीं है। आज एक बड़ी अच्छी चीज आई है, वो आदमी बोला। मैं आपका इंतजार ही कर रहा था। अच्छा, हमीद मुस्कुराते हुए बोला। अब वो मामले की तह तक पहुंच चुका था। हाँ सेठ, बस समझ लो पका आम है। हमीद होंठों पर जुबान फेरने लगा। दोनों ने जल्दी जल्दी शराब खत्म की। आओ चलें, वो उठते हुए बोला। हमीद उसके पीछे हो लिया। हॉल से गुजरकर उन्हें कई और कमरों और गलियारों से गुजरना पड़ा। एक कमरे में पहुंचकर उस आदमी ने एक अलमारी से रबड़ का तोबड़ा निकाला और हमीद को पकड़ा दिया। हमीद हैरत में था कि आखिर इसका क्या मतलब है। क्या सोच रहे हो सेठ? उसने हमीद से पूछा। तभी एक ख्याल बिजली की तरह हमीद के दिमाग में कौन किया। रोज रोज वही पट्टी, आखिर तुम हमारा एतबार क्यों नहीं करता? हमीद ने वो तोबड़ा अपनी आंखों पर चढ़ाते हुए कहा। तोबड़ा उसकी आंखों पर इस तरह फिट हो गया कि रोशनी की हल्की सी लकीर भी उसे नहीं दिखाई देती थी। अब उस आदमी ने उसका हाथ पकड़ा और उसे लेकर चलने लगा। वो अंधों की तरह उसके साथ जा रहा था। उसने कई बार सोचा कि तोबड़े को जरा सा खिसका कर कम से कम रास्ता ही देख ले, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ी। और अगर हिम्मत पड़ भी जाती तो वो ऐसा कर ही कैसे सकता था, जबकि उस आदमी ने उसके दोनों हाथ पकड़ रखे थे।
थोड़ी देर बाद उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो किसी सीढ़ी से नीचे उतर रहा है। वो सोचने लगा कि अब वो किसी तहखाने में जा रहा है। उतरने के बाद उसे थोड़ी दूर और उसी तरह चलना पड़ा। फिर उसके दोनों हाथ छोड़ दिए गए। उसने जल्दी से तोबड़ा उतार कर अपने साथी को पकड़ा दिया। इस वक्त वो एक बहुत लंबे चौड़े तहखाने में था, जहां बहुत सी मेजें और कुर्सियां पड़ी थी और लोग बैठे जुआ खेल रहे थे। एक तरफ कुछ लोग शराब पी रहे थे। हमीद का साथी उसे अपने साथ लिए हुए एक कमरे में आया। यहाँ एक औरत अर्धनग्न हालत में बैठी शराब पी रही थी। हमीद उसे देखकर भौचक्का रह गया। ये शहर के मशहूर लखपति की नौजवान बीवी थी। क्या तुम्हें इस मारवाड़ी के अलावा कोई और नहीं मिला? वो कुर्सी से उठकर जोर से बोली, दूर हो जाओ यहां से। सुनिए तो सही, वो बोला। मैं कुछ नहीं सुनती, तुम अच्छे खासे गधे हो, वो चीख कर बोली। निकालो उसे यहां से, अगर कोई और नहीं तो तुम खुद किससे कम हो। हमीद का साथी उसे फिर बड़े कमरे में ले आया जहां लोग जुआ खेल रहे थे। सेठ, तुम यहां बैठो, मैं अभी आया, फिर दो दो हाथ होंगे, उसने कहा और उसी कमरे में वापस चला गया। अब हमीद की समझ में आ गया था कि यहाँ क्या होता है। उसने चारों तरफ नजर दौड़ाई, तभी वो चौंक पड़ा। एक मेज पर दिलावर खान भी जुआ खेल रहा था। एक तरफ आधी बोतल शराब और गिलास रखे थे। होंठों में मोटा सा सिगार दबा हुआ था। हमीद ने फिर एक बैरे को बुलाकर बियर का ऑर्डर दिया। वो उस मेज पर बिल्कुल अकेला था। जैसे ही बैरा शराब लेकर आया, दो आदमी और आकर मेज पर बैठ गए। क्यों सेठ, क्या इरादा है? एक ने कहा। क्या आज खेलोगे नहीं? होगा खेल, मगर ज्यादा लंबा नहीं, हमीद ने अपने बनावटी दांतों को दिखाते हुए कहा। आओ तो हो जाए, दूसरा बोला। इतने में वो शख्स भी आ गया जो हमीद को अपने साथ लाया था। कहो उस्ताद, कैसी रही? वो खिसियानी हंसी हंसता हुआ बैठ गया। चीज तो बढ़िया है, हमीद ने फूहड़पन में कहा। होगी पर अपने काम की नहीं, वो बोला। पत्ते बांट दिए गए और वो चारों भी खेलने लगे। हमीद बराबर हारे जा रहा था। उसने महसूस कर लिया कि पत्ते लगाए जा रहे हैं, इसलिए उसने ठीक से खेलना शुरू कर दिया। वो बराबर पत्ते फेंकता जा रहा था। आज चाल नहीं चल रहे हो सेठ, क्या बात है? एक बोला।
आज पैसा कम है, हमीद ने कहा। अरे तुम इसकी परवाह क्यों करते हो, उधार ले लो, अपने ही आदमी हो, कोई गैर नहीं। अचानक एक धमाके की आवाज सुनाई दी। सब चौंक पड़े। दिलावर खान ने मेज उलट दी थी और अब खड़ा हाथ में बोतल लिए हुए तौल रहा था। उसके साथ के तीनों खिलाड़ी जमीन पर पड़े हुए थे। पत्ते लगाते हो, वो गरज कर बोला। फिर एक गोली की आवाज सुनाई दी। लोगों का ध्यान उस तरफ हो गया। एक लंबा चौड़ा गरांडिल आदमी जिसने अपना चेहरा काले नकाब में छुपा रखा था, एक हाथ उठाए खड़ा था। सारे तहखाने में सन्नाटा छा गया। खेल बंद हो गया। सब लोग अपनी अपनी जगह चुपचाप खड़े थे। नकाबपोश धीरे धीरे चलता हुआ दिलावर के करीब आया और उसके हाथ से खाली बोतल छीनकर एक तरफ डाल दी। दिलावर खान चुपचाप खड़ा था। कौन हो तुम? नकाबपोश गरज कर बोला। दिलावर खान चुपचाप खड़ा रहा। इसे यहां कौन लाया है? नकाबपोश भीड़ की तरफ देखते हुए बोला। मैं, हमीद का साथी हाथ उठाकर बोला, ये वही है जिससे कल मेरी लड़ाई हुई थी। अच्छा, तो ये वही है, नकाबपोश दिलावर की तरफ देखकर सिर हिलाते हुए बोला। दिलावर खान हंसने लगा। तुमने यहां हड़बोंग क्यों मचाई? नकाबपोश बोला। तुम्हारे खिलाड़ी बेईमानी करते हैं, दिलावर खान ने कहा। बकवास है, नकाबपोश ने कहा। तुम्हारे पास क्या सबूत है? ये दोहरे ताश, दिलावर उसे ताश की दो गड्डियां दिखाते हुए बोला। शरीफों की जेब पर डाका डालो तो एक बात भी है, हम जैसे तो तुम जैसों के लिए जेब में रिवॉल्वर भी मौजूद रखते हैं। बड़े तेज मारका हो, नकाबपोश ताना मारकर बोला। मैं तीस दूना साठ मारका हूं बेटा, दिलावर खान सीने पर हाथ मारते हुए बोला। नकाबपोश ने दिलावर खान के मुंह पर एक घूंसा मार दिया। दिलावर लड़खड़ा गया। शायद वो उसके लिए तैयार नहीं था। वो जल्दी से संभल गया। नकाबपोश ने दूसरा घूंसा मारा, फिर तीसरा, और फिर उसने घूंसों की बौछार कर दी। दिलावर खामोशी से पिट रहा था। थोड़ी देर बाद नकाबपोश हांफने लगा। अच्छा, अब एक मेरा भी संभालो, दिलावर ने उसे सुस्त होता देखकर कहा। दिलावर का हाथ पड़ते ही नकाबपोश ढेर हो गया। उसके मुंह से खून निकल रहा था। उसने उठने की कोशिश की, लेकिन अब की दिलावर ने उसकी ठोड़ी पर एक लात मारी। नकाबपोश तिलमिला उठा। ये देखकर हमीद के साथी ने पिस्तौल निकाल लिया। न जाने कौन से अचानक ख्याल आ जाने से हमीद ने उसका हाथ पकड़कर ऊपर उठा दिया, लेकिन गोली चल चुकी थी। बिजली के बल्ब पर लगी और सारे जुआ घर में अंधेरा छा गया।
अंधेरे में अच्छा खासा हंगामा हो गया। लोग इधर उधर एक दूसरे से टकराते फिर रहे थे। किसी ने हमीद की कनपटी पर एक घूंसा मारा, वो चकराकर गिरने लगा। फौरन किसी ने उसे संभाल लिया और अपनी पीठ पर लाद कर ले भागा। वो ऊपर चढ़ रहा था। ऊपर सीढ़ी पर पहुंचकर उसने हमीद को उतार दिया और उसका हाथ पकड़कर एक तरफ धीरे धीरे रेंगने लगा। चुपचाप चले आओ, उसने धीरे से कहा। हमीद का सिर छत से टकरा रहा था। दोनों ने छत टटोलना शुरू किया, लेकिन बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं मिला। छत से लगभग एक फुट नीचे हमीद को छत और दीवार के बीच इतनी जगह महसूस हुई जिसमें एक आदमी लेटकर आसानी से रेंग सकता था। शायद उसके साथी ने भी उसे महसूस कर लिया था। इधर चढ़ चलो, उसने धीरे से कहा। दोनों उस जगह में लंबे लंबे लेट गए। अब यहाँ लेटकर किसी आने वाले का इंतजार करना चाहिए। यहाँ दरवाजा जरूर होगा, वरना सीढ़ियों की क्या जरूरत थी, वो धीरे से बोला। मगर इस तरह हम लोग देख लिए जाएंगे, हमीद ने कहा। अच्छा, तो आगे की तरफ खिसकना शुरू करो, देखें उधर क्या है, वो बोला। दोनों लेटे लेटे रेंगने लगे। थोड़ी दूर सरकने के बाद हमीद ने अजीब तरह की बदबू महसूस की और साथ ही पानी बहने की हल्की हल्की आवाज सुनाई दी। वो आदमी आगे था, तभी वो रुक गया। उसने जेब से एक छोटी सी टॉर्च निकालकर जलाई। आगे दो फुट चौड़ा और लगभग चार फुट लंबा एक गड्ढा था। हमीद अपने साथी को गौर से देख रहा था। उसने देखा कि वो दिलावर था। नीचे कोई गंदा नाला बह रहा है, उसने हमीद की तरफ मुड़कर कहा, मगर बदबू बहुत है। अब चलो, एक तरीका समझ में आता है कि हम लोग उसमें कूद पड़े, कहीं ना कहीं तो जाकर निकलेंगे। और अगर कभी ये नाला आगे चलकर नाली हो गया तो क्या होगा, हमीद बोला। अच्छा, और अगर यहाँ पकड़े गए तो कैसी खातिर होगी, ये भी सोच लो मेरी जान। मुझे बचाने के चक्कर में वो तुम्हें काफी कड़ी सजा देंगे। जैसी तुम्हारी मर्जी, हमीद ने बेबसी से कहा। अच्छा, तो पहले मैं कूदता हूँ, ये कहकर दिलावर उसमें उतर गया। नीचे से उसने टॉर्च दिखाई और हमीद भी कूद पड़ा। लगभग चार पांच फुट चौड़ा नाला था। सारे शहर का गंदा पानी उसमें बहा करता था। हमीद ने अपनी नाक मजबूती से दबा रखी थी। दोनों धीरे धीरे बढ़ने लगे। पानी हमीद की कमर तक था। मेरा तो दम घुट रहा है, हमीद ने कहा। घबराओ नहीं, ये नाला हरगिज नाली नहीं हो सकता है। लेकिन हम कब तक इस तरह चलते रहेंगे? बाहर निकलने की क्या सूरत होगी, हमीद ने कहा।
तुमने सड़कों पर कुछ जगह लोहे की झंझरियां लगी हुई देखी होंगी, उनका ताल्लुक नाले से है, घबराओ नहीं। थोड़ी देर चलने के बाद पानी की सतह पर रोशनी के कई लहरें दिखाई दी। चलो, झंझरी भी आ गई, हमीद ने कहा। पागल हो रहे हो, इस जगह काफी आना जाना मालूम होता है। अगर यहाँ ऊपर निकले तो अच्छी खासी हजा, हजामत बन जाएगी। तुम तो खैर बच जाओगे, लेकिन मेरे सिलसिले में काफी छानबीन की जाएगी और नतीजा ये होगा कि मैं जेल में नजर आऊंगा। भला मैं कैसे बच जाऊंगा, हमीद ने कहा। हमीद मियां, तुम मारवाड़ी के भेस में मुझसे नहीं छिप सकोगे, दिलावर खान हंसकर बोला। खैर चलो, मैंने तुम्हें माफ कर दिया। अगर आज तुम मेरे पीछे नहीं लगते तो मैं दूसरी दुनिया में होता। क्या वाकई तुम्हारा ताल्लुक उन लोगों से नहीं है? हमीद ने कहा। हरगिज नहीं, मैं उन लोगों से बदला लिए बगैर उन्हें नहीं छोड़ूंगा। आखिर ये लोग हैं कौन? हमीद ने पूछा। और वो नकाबपोश कौन था? नॉवल्टी का मालिक संतोष, दिलावर ने कहा। ये लोग सिर्फ यहीं तक नहीं, उन्होंने अपना जाल दूर दूर तक फैला रखा है। अगर ये बात है तो कल ही, जी हाँ, कल ही आप उन्हें गिरफ्तार कर लेंगे, दिलावर ने ताला ताना मार कर कहा। उनके खिलाफ सबूत कैसे इकट्ठा करोगे? तहखाना और उसकी गैर कानूनी हरकतें, हमीद ने कहा। तो क्या तुम उस तहखाने में दोबारा पहुंच जाने की उम्मीद रखते हो? दिलावर ने कहा। क्या तुम्हारी आंखों पर पट्टी नहीं बांधी गई थी? जी नहीं, मुझे तोबड़ा पहनाकर ले जाया गया था। तो फिर हम लोग इसी नाले की तरफ से हमला करेंगे, हमीद ने कहा। बहुत खूब, दिलावर ने हंसकर कहा। वो गड्ढा इसी वक्त पाट दिया जाएगा और कल तुम्हें उसका निशान तक नहीं मिलेगा। खैर छोड़ो, हमीद ने कहा। ये बताओ कि तुमने फरीदी साहब को क्यों गिरफ्तार कर रखा है? फरीदी को आज छोड़ दिया है, दिलावर ने कहा। क्या वो घर नहीं पहुंचा? नहीं, हमीद ने कहा। तो फिर मुझे डर है कि कहीं वो संतोष के हत्थे ना चढ़ गया हो। अरे नहीं, हमीद ने कहा। मेरी तो समझ में नहीं आता कि आखिर अब क्या हो रहा है, हमीद ने बेबसी से कहा। चीज ही ऐसी है कि उसे सेठ अग्रवाल, फरीदी, संतोष और मेरे अलावा कोई और जान भी नहीं सकता। अच्छा, तुमने फरीदी की तिजोरी से क्या चीज गायब की थी? हमीद ने पूछा। यही तो हमारा राज है जो बताया नहीं जा सकता, दिलावर ने कहा। आखिर फरीदी ने तुमसे क्यों छुपाया था? यही तो समझ में नहीं आता, हमीद ने कहा।
अच्छा देखो, वो रोशनी दिखाई दे रही है। ये जगह सुनसान मालूम होती है, दिलावर ने कहा। हमीद ने ऊपर सिर उठाकर देखा। झंझरी से धुंधली धुंधली रोशनी आती दिखाई दे रही थी। सड़क का ये हिस्सा काफी वीरान मालूम होता था। हमीद ने दोनों हाथ उठाकर झंझरी से टिका दिए और जोर लगाने लगा, लेकिन झंझरी टस से मस नहीं हुई। दिलावर हंस हंसने लगा। उसने हमीद को एक तरफ हटा दिया। दिलावर कुछ ही मिनट की कोशिश के बाद उस झंझरी को उसकी जगह से हटाने में कामयाब हो गया। दोनों उछलकर बाहर आई। झंझरी फिर वहीं फिट कर दी गई। हमीद सर्दी से बुरी तरह कांप रहा था, लेकिन दिलावर पर कोई खास असर नहीं मालूम होता था। अच्छा शुक्रिया, दिलावर ने हमीद से हाथ मिलाते हुए कहा, तुमने मेरी जान बचाई है। और तुमने मेरी, हमीद ने कहा। दोनों बराबर हो गए। मतलब, दिलावर हंसकर बोला, यही कि आसानी से कभी मेरे हत्थे चढ़ गए तो छोड़ूंगा नहीं, हमीद ने कहा। लौंडे हो हमीद मियाँ, चालीस साल से आजाद फिर रहा हूं, अभी तक तो कोई माई का लाल ऐसा पैदा नहीं हुआ जो मुझे पकड़ सके। खैर देखा जाएगा, हमीद बोला, इसका फैसला वक्त करेगा। हमीद ने दूसरे दिन सारी दास्तान चीफ इंस्पेक्टर को सुनाई। वो सन्नाटे में आ गया। वाकई फरीदी की संगत ने तुम पर गहरा असर डाला है, चीफ ने कहा। उस वक्त कोई इंस्पेक्टर भी तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकता। शुक्रिया, हमीद ने झुककर कहा। और मुझे हैरत है कि आखिर फरीदी तुम्हारी तरक्की की राह में रुकावटें क्यों डालता रहता है। दरअसल वो नहीं चाहते कि मैं उनसे अलग रहूं, हमीद ने कहा। अच्छी सनक है, चीफ ने कहा। अच्छा बताओ कि तुमने दिलावर खान को क्यों निकल जाने दिया? उस वक्त मैं कर ही क्या सकता था। देखो, ये बहुत अच्छा मौका है। जब दो बदमाशों में खटपट हो जाए तो हमें इससे पूरा पूरा फायदा उठाना चाहिए। शायद तुम मेरा मतलब समझ गए होगे। बहुत अच्छी तरह। तो आज रात को हम लोग नॉवल्टी चल रहे हैं, चीफ ने कहा। तहखाने में पहुंचना तो अब काफी मुश्किल है, क्योंकि वो लोग अब तक काफी होशियार गए हो गए होंगे। हाँ ये तो है। जब तक हमारे पास पूरे सबूत ना हो हम उन लोगों को गिरफ्तार नहीं कर सकते, चीफ ने कहा। दिलावर खान पर भी किसी न किसी तरह हाथ पड़ना ही चाहिए। मुश्किल है। क्यों? बहुत चालाक आदमी है, हमीद ने कहा। मुझे तो इस बात पर हैरत है कि वो इस तरह आजाद कैसे घूमता फिरता है। यहां उसे कोई पहचानता नहीं, चीफ ने कहा। एक सूरत से हमें उससे बड़ी मदद मिल सकती है, हमीद ने कहा। वो कैसे?
फिलहाल हम लोग उसे अपने साथ मिला लें, वो भी उन लोगों का जानी दुश्मन हो रहा है, हमीद ने कहा। लेकिन ये कैसे होगा हमीद? ये आप मुझ पर छोड़ दीजिए चीफ। अच्छा। उसी दिन नोवेल्टी होटल के एक कमरे में दिलावर बैठा शराब पी रहा था। ये एक बेहतरीन तरीके से सजाया हुआ छोटा सा कमरा था। दिलावर ने लंबी अंगड़ाई लेते हुए घड़ी देखी और सिगार सुलगाकर होंठों में दबाते हुए सोफे के तकिए से लग गया। तभी एक आदमी कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। दिलावर ने पलट कर देखा भी नहीं। आने वाला कुछ देर तक उसके पीछे खड़ा उसे घूरता रहा। फरमाइए, कैसे तकलीफ की? मेरे लायक कोई खिदमत? वो आदमी बोला। दिलावर एक खास अंदाज में मुस्कुराकर पलटा। वो उसे गौर से देख रहा था। शायद मैं संतोष बाबू से बात कर रहा हूं, दिलावर ने उठते हुए पूछा। तशरीफ रखिए, संतोष ने उसके सामने बैठते हुए कहा। कहिए। शुक्रिया, दिलावर जोर से बोला। मैं कल रात को हारे हुए अपने रुपए वापस लेने आया हूं। हारे हुए रुपए? संतोष ने हैरत से कहा। शायद आप भूल रहे हैं, हमारे यहाँ जुआ नहीं होता। आप कहीं और हारे होंगे और आपका दांत भी कहीं और टूटा होगा, दिलावर ने ताना मारकर कहा। और आपकी ठोड़ी पर ठोकर भी कहीं और पड़ी होगी। आप न जाने कैसी बातें कर रहे हैं, संतोष ने कहा। शायद आप ज्यादा पी गए हैं। हो सकता है, दिलावर ने कहा। लेकिन इतना याद रखना कि दिलावर खान पेशावरी से टक्कर लेना आसान काम नहीं है, दिलावर ने उठते हुए कहा। संतोष आंखें फाड़े हुए उसे घूर रहा था। तो उस्ताद, पहले ही क्यों नहीं बता दिया था? संतोष ने धीरे से कहा और उसका हाथ पकड़कर बिठा दिया। तुमने पूछा कब था? दिलावर ने लापरवाही से कहा। तो आप इधर कब से आए? हाल ही में आया हूं, और तुम्हें यह भी बता दूं कि मैं सेठ अग्रवाल के लिए काम कर रहा हूं। समझा, लेकिन आपको इससे क्या फायदा होगा जब जबकि मेरे अलावा और कोई दूसरा इस चीज के राज से वाकिफ नहीं। तो वो चीज तुम्ही ने उड़ाई थी? नहीं, मुझसे पहले ही कोई उड़ा ले गया, और उसी रात को जब मैंने भी उसके लिए कोशिश की थी। और फिर तुमने उसी झल्लाहट में अग्रवाल पर गोली चला दी। ये आपको कैसे मालूम हुआ? संतोष चौंक कर बोला। मुझे इस शहर के किसी बदमाश की कोई बात छिपी हुई नहीं है।
तो फिर आप ये भी जानते होंगे कि वो चीज कौन ले गया। अभी तो नहीं, लेकिन मैं इसका पता जल्द लगा लूंगा। आप वो चीज उससे हासिल करके सेठ अग्रवाल को दे देंगे? हाँ। अगर आप उस चीज के राज को जानते होते तो कभी ऐसी बात नहीं कहते, संतोष ने कहा। खैर, सेठ अग्रवाल उसे दोबारा पा जाने पर भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकता। मैं ये समझ सकता हूं, लेकिन मुझे इससे क्या, मैं उसे उसके हवाले करके उससे ठीक ठाक दाम वसूल कर लूंगा। कोई उसकी कीमत लगा ही नहीं सकता। मैं ये भी जानता हूं, दिलावर ने कहा। अगर आप ये भी जानते हैं तो फिर उसे हासिल करके मेरे हवाले कर दीजिए। आधे आधे की रही। चलो मंजूर है, लेकिन पहले मुझे वो तावीज दिखा दो, दिलावर ने कहा। अरे, संतोष चौंक कर बोला, तो क्या आप ये भी जानते हैं? मैं क्या नहीं जानता, दिलावर बोला। लाओ उसे जल्दी लाओ, वरना सारा मामला गड़बड़ हो जाएगा। संतोष कुछ सोचने लगा। मैं जानता हूं कि पठान बात के पक्के होते हैं, संतोष ने कहा। मैं आपको वो तावीज दिखा तो दूं, लेकिन मेरे साथ धोखा ना कीजिएगा। धोखा तो मैं सेठ अग्रवाल के साथ भी नहीं करूंगा। क्या मतलब? संतोष चौंक कर बोला। मैंने सेठ अग्रवाल को उसके तावीज की वापसी का वादा किया है, वो चीज उसे वापस की जाएगी। और ये और बात है कि गुदा हमारा हुआ और छिलका उसका। संतोष ने कह कहा लगाया। मानता हूं उस्ताद, ये कहकर वो उठा और बाहर जाने लगा। ठहरो, दिलावर ने कहा, ये भी सुन लो कि मैं सिर्फ ईमानदारों के साथ ईमानदारी करता हूं। आप परेशान ना हो, मेरी बात भी पक्की ही होती है। संतोष चला गया। दिलावर ने बुझा हुआ सिगार सुलगाया और आंखें बंद करके सोफे पर लेट गया। तकरीबन पंद्रह मिनट बाद संतोष लौटा। उसके हाथ में चमड़े की एक थैली थी। ये लीजिए, संतोष ने बैठते हुए कहा। दिलावर ने थैली खोलकर उसमें से एक छोटा सा कागज निकाला और उसे गौर से देखता रहा। फिर संतोष को वापस करते हुए बोला, मेरे ख्याल से इसे जला दो। क्यों? इसलिए कि जो शख्स वो चीज अग्रवाल के यहां से ले गया है वो इसकी फिक्र में भी होगा। अरे तो अब ऐसा कोई नहीं कि संतोष के कब्जे से इसे निकाल ले जाए, संतोष ने अकड़ कर कहा। करने लगे फिर वही बचपने की बातें, दिलावर ने कहा। मान लो कि मैंने ही चीज को चुराया हो और मैंने तुम्हें धोखा देकर इसकी दूसरी कड़ी भी मालूम कर ली।
संतोष ने अच्छे मूड में सिर हिलाया। अच्छा, मैं आपके कहने पर अमल करूंगा, संतोष ने कहा। तो अब मैं चलता हूं, रात को किसी वक्त आऊंगा। और हाँ, होशियार रहना, तुम पर यहाँ के जासूस की कड़ी नजर है। कल तो एक तुम्हारे तहखाने में भी पहुंच गया था, दिलावर ने कहा। मुझे सब मालूम है, तहखाने का रास्ता उनके बाप को भी नहीं मालूम हो सकता, और यहाँ ऊपर कोई ऐसी कोई चीज नहीं जिसकी बिना पर वो मुझे हाथ लगा सके। उनसे तो मैं अच्छी तरह निपट लूंगा। दिलावर संतोष से हाथ मिलाकर बाहर चला गया। उसी रात को हमीद और चीफ नॉवल्टी होटल की तरफ जा रहे थे। चीफ का बंगला शहर के बाहर था, इसलिए शहर जाने के लिए उन्हें सड़क के एक बहुत बड़े वीरान हिस्से से गुजरना पड़ता था। रात के लगभग आठ बजे थे। टैक्सी की रोशनी अंधेरी रात का सीना चीरती हुई आगे बढ़ रही थी। ये भी इत्तेफाक था कि आज उन्हें एक टैक्सी इस सुनसान इलाके में मिल गई, वरना उन्हें पैदल ही आना पड़ता। फरीदी की कार जो हमीद के इस्तेमाल में रहती थी, वो आज फिर खराब हो गई थी। अभी वो थोड़ी ही दूर गए होंगे कि उन्हें बीच सड़क पर एक आदमी हाथ उठाए हुए खड़ा दिखाई दिया। उसने अपने चेस्टर के कॉलर खड़े कर रखे थे और नाइट कैप आगे की तरफ इस तरह झुका रखी थी कि चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा था। ड्राइवर ने उसके करीब पहुंचकर टैक्सी रोक दी। वो शख्स खिड़की के करीब आकर खड़ा हो गया। हैंड्स अप, उसने रिवॉल्वर निकालकर टैक्सी के अंदर बैठे हुए लोगों से कहा। तुम दोनों नीचे उतर आओ, अजनबी ने हमीद और चीफ इंस्पेक्टर से गलत अंदाज में कहा। दोनों खामोशी से हाथ उठाए हुए नीचे उतर आए। जाओ बेटा, अजनबी ने ड्राइवर से कहा, अपने उस्ताद से कह देना कि मेरे शिकार पर हाथ ना डाले, वरना अच्छा नहीं होगा। ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। अजनबी ने दो तीन हवाई फायर किए और टैक्सी नजरों से गायब हो गई। अब वो अजनबी उन दोनों से मुखातिब हुआ। नॉवल्टी होटल अच्छी जगह नहीं, खासकर शरीफों के लिए, उसने कहा। तुम कौन हो? हमीद गरज कर बोला। खैरियत इसी में है कि रिवॉल्वर जेब में रख लो। नाराज होने की जरूरत नहीं सरकार, ये लीजिए। अजनबी ने रिवॉल्वर जेब में डाल लिया। आखिर तुम हो कौन? चीफ ने पूछा। दोस्त, ये कहकर अजनबी ने सिगरेट सुलगाने के लिए माचिस जलाई और हमीद के मुंह से निकला, फरीदी साहब। फरीदी, चीफ ने उसका बाजू पकड़ते हुए कहा, ये क्या?
बस चुपचाप घर की तरफ चले चलिए। अगर मैं वक्त पर ना पहुंच जाता तो आप लोग गए थे हाथ से। वो तीनों वापस जाने के लिए मुड़े। आखिर बात क्या है? इस सुनसान रास्ते पर कभी और भी आपको कोई टैक्सी मिलती थी? फरीदी ने कहा। नहीं, लेकिन इससे क्या बहस है? यही तो खास चीज है। आप लोगों को गायब कराने का प्रोग्राम बनाया गया था। बदमाशों को किसी तरह खबर मिल गई थी कि आज आप लोग नोवेल्टी जाने वाले हैं, इसलिए उन्होंने पहले ही से आपकी सवारी का इंतजाम कर दिया था। तुम्हें इन सब बातों की खबर कैसे हुई? चीफ ने कहा। जाहिर है कि मैं इतने दिनों तक सिर्फ झक नहीं मार रहा था। ये तो ठीक है, लेकिन तुम किसी न किसी दिन अपनी जान खतरे में जरूर डाल लोगे। आखिर इस तरह काम करने की क्या जरूरत है? अपना अपना काम करने का तरीका है, और ये तो आप जानते ही हैं कि मुझे खतरों से कितना प्यार है चीफ साहब। मगर मुझे तुम्हारा ये तरीका पसंद नहीं फरीदी। मैं जानता हूं कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन क्या करूं, मैं अपनी तबीयत से मजबूर हूं। कुछ केस ही ऐसे होते हैं कि मुझे अकेले काम करने पर मजबूर होना पड़ता है। खैर भाई, तुम जानो, समझाना मेरा काम है, चीफ ने कहा। अच्छा ये तो बताओ कि तुमने उस ड्राइवर को यूं ही क्यों निकल जाने दिया? अभी फिलहाल उसे गिरफ्तार कर लेना ठीक नहीं था। क्यों? मैंने इस वक्त उससे एक डाकू की हैसियत से बात की थी, फरीदी ने कहा। मामला अब दिलचस्प हो गया है। बदमाशों की दो पार्टियों में ठन गई है। उनमें से एक पार्टी संतोष की है और दूसरी उन लोगों की है जिन्होंने सेठ अग्रवाल के यहाँ डाका डाला था। जिस दिन ये वारदात हुई थी उस दिन संतोष और उनके साथियों ने भी सेठ अग्रवाल के घर में घुसने का प्रोग्राम बनाया था। ये लोग उन दोनों के बाद आए थे और संतोष की गोली से सेठ अग्रवाल जख्मी भी हुआ था। लेकिन ये आज तक मेरी समझ में नहीं आ सका कि इन लोगों का मकसद क्या था, चीफ इंस्पेक्टर ने कहा। ये तो अभी तक मुझे भी नहीं मालूम हो सका, लेकिन संतोष को कानून की चपेट में लाने के लिए मेरे पास बहुत से सबूत हैं। और एक दिलचस्प बात और सुनो, चीफ ने कहा। आजकल दिलावर खान फिर दिखाई दे रहा है और जिस वक्त तुम्हारे साथ हादसा पेश आया था वो पुलिस की गायब की हुई गाड़ी पर देखा गया था। जी हाँ, वही तो सारी मुसीबतों की जड़ है, फरीदी ने कहा। उससे तो मुझे खास तौर पर निपटना है, लेकिन अभी नहीं। संतोष की गिरफ्तारी के बाद उससे भी समझ लूंगा। फिलहाल उससे उलझना नहीं चाहिए, इसमें भी एक राज है। भाई अपनी बातें तुम ही समझो, चीफ ने उकताकर कहा।
परसों रात को नौ बजे कम से कम पच्चीस जवान सादे कपड़े में लेकर नोवेल्टी पहुंच जाइएगा और वहां अगर दिलावर से मुठभेड़ हो जाए तो उसे फिलहाल नजरअंदाज करने की कोशिश कीजिएगा, वरना सब मामला गड़बड़ हो जाएगा। अच्छा तो अब मैं चला, अब संतोष की गिरफ्तारी के बाद ही मुलाकात होगी। चीफ का बंगला करीब था। फरीदी लौटने के लिए मुड़ा। सुनिए तो सही, हमीद ने बेकरारी से कहा। नहीं, इस वक्त नहीं, तुम्हें काफी होशियारी की जरूरत है। मेरे बताए हुए वक्त से पहले नोवेल्टी के करीब भी जाने की जरूरत नहीं, फरीदी ने कहा और तेज कदमों से चलता हुआ अंधेरे में गायब हो गया। फरीदी के बताए हुए प्लान के हिसाब से शाम से एक एक दो दो करके सादी वर्दी में पुलिस के जवान नोवेल्टी में अड्डा जमाने लगे। फरीदी की हिदायत के मुताबिक वक्त से पहले किसी ने कोई ऐसी हरकत नहीं की जिससे नोवेल्टी वालों को होशियार हो जाने का इशारा मिलता। नौ बजे रात तक सारे जवान नोवेल्टी में पहुंच गए। चीफ और हमीद भी भेस बदले हुए वहां मौजूद थे। हर शख्स अपनी जगह पर किसी चीज का इंतजार कर रहा था, लेकिन कोई ये नहीं जानता था कि अगले पल में क्या होने वाला है। चीफ और हमीद की निगाहें फरीदी को ढूंढ रही थी, लेकिन वो अभी तक नहीं आया था। फरीदी तो दिखाई नहीं दे रहा, चीफ ने धीरे से कहा। मैं भी यही सोच रहा हूं, हमीद ने कहा। न जाने आगे उनकी स्कीम क्या है, कहीं मुफ्त का सिरदर्द ना हो, चीफ बोला। ये नामुमकिन है, हमीद ने कहा। फरीदी बेबुनियाद चीजों पर कभी कोई कदम नहीं उठाते। खैर, अब तो आ ही गए हैं, जो कुछ होगा देखा जाएगा। हाँ देखिए, हमीद ने कहा। ये बात भी अजीबो गरीब है, चीफ ने कहा। दूर से ऐसा मालूम होता है जैसे सचमुच कोई औरत खड़ी हो। अजीब किस्म का रंग और रोगन है उसके चेहरे पर, हमीद ने कहा। अभी उन दोनों में ये बातें हो ही रही थी कि तभी कोई आदमी बहुत ही भद्दी आवाज में गाने लगा। हर कोई उसकी तरफ देखने लगा। दिलावर खान नशे में धुत हाथ में एक खाली बोतल लिए लड़खड़ाता और गाता हुआ हॉल में दाखिल हुआ। उसने दरवाजे पर रुककर चारों तरफ नजरें दौड़ाई और एक कहकहा लगाकर फिर गाने लगा। वो अपनी जुबान पश्तो में कोई गीत गा रहा था। होटल मैनेजर घबराकर उसकी तरफ दौड़ा। वो उससे धीरे धीरे कुछ कहने लगा। मैं तो गाऊंगा, दिलावर खान चीख कर बोला। देखता हूं मेरा कोई क्या करता है। मैं तुम्हारे मालिक संतोष बाबू का दोस्त हूं। गाने दो भाई, गाने दो, कई मदहोश शरीफ शराबी चीखे। जियो मेरे साथियों जियो, दिलावर खान ने झूमते हुए कहा। हम ही जैसों के दम से दुनिया कायम है, वरना कभी भी कयामत आ गई होती।
कुछ शराबियों ने जोर से कह कहा लगाया। मेरे प्यारे भाइयों, दिलावर खान बुत की तरफ इशारा करके बोला, मैं उस औरत पर मरता हूं, ये मेरी महबूबा है, क्या आपको कोई ऐतराज है? हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, एक साथ बहुत सी आवाजें आईं। मालूम होता है बहुत ज्यादा पी ली है, चीफ इंस्पेक्टर ने हमीद की तरफ झुककर धीरे से कहा। जी हाँ, बुरी तरह डाउन है, हमीद बोला। मगर फरीदी अब तक नहीं आया, चीफ ने कहा। मालूम नहीं क्या बात है, हमीद ने कहा। हाँ तो प्यारे भाइयों, दिलावर फिर चीखा, मैं जादूगर हूँ, काला जादूगर। मैं एक मिनट में मुर्गी से अंडा और अंडे से मुर्गी बना सकता हूँ। खरगोश में से हैट निकाल सकता हूँ। खरगोश में से हैट? एक आदमी हंसता हुआ चीखा। नहीं, हैट में से खरगोश, दिलावर चीखा। देखिए मेरा कमाल, ये देखिए, ये एक अंडा है, बताइए इसे क्या बना दूं? हाथी, एक आवाज आई। नहीं खरगोश, दूसरी आवाज सुनाई दी। नहीं भाई गधा, तीसरा चीखा। अच्छा तो मैं इसे तोड़कर पिए लेता हूं, दिलावर ने अंडा तोड़कर हलक में उड़ेलते हुए कहा। अब ये थोड़ी देर के बाद हजम हो जाएगा, कहिए है ना कमाल? सारा हॉल तालियों से गूंज उठा। हाँ तो भाइयों, वो उसी चबूतरे पर बैठता हुआ बोला जिस पर बुत लगा था, मैं इस औरत पर आशिक हूं, लेकिन ये बड़ी कठोर है, मेरी कतई परवाह नहीं करती। मैं सच कहता हूं कि मैं इसके इश्क में घुल घुल कर मर जाऊंगा। उसने बुत के पैरों से लिपटकर बुलंद आवाज में रोना शुरू कर दिया। सारे लोग हंसी के मारे बेहाल हुए जा रहे थे। आप लोग हंसते हैं, वो रोनी आवाज में बोला, खुदा करे आपको भी किसी कठोर से इश्क हो जाए। मेरा दादा इसके इश्क में मर गया, मेरा बाप इसके इश्क में मर गया और अब मैं भी इसके इश्क में मर जाऊंगा। वो फिर उसके पैरों से लिपटकर उसके जिस्म पर हाथ फेरने लगा। तभी एक खटका हुआ और वो बुत खिसक कर एक तरफ हो गया। जिस जगह पर बुत लगा था वहां एक दरवाजा दिखाई दिया और दिलावर खान उसी दरवाजे में गिरकर गायब हो गया। हमीद ने सीटी बजाई। सारे जवानों ने अपनी अपनी पिस्तौलें निकाल ली। खबरदार, कोई अपनी जगह से हिलने की कोशिश ना करे, एक सब इंस्पेक्टर चीखा। बनर्जी, तुम पांच जवानों के साथ यहीं ठहरो। चीफ इंस्पेक्टर बुत की तरफ बढ़ा। सब दरवाजे बंद करा लो, कोई बाहर ना जाने पाए और बाकी लोग मेरे साथ आए। वो एक दरवाजा एक तहखाने का रास्ता था। वे सभी तहखाने में उतर गए। तहखाने में जुआ हो रहा था। नाजायज शराब, अफीम, हेरोइन और कोकीन बेची जा रही थी। बहुत सारी औरतें ऐश कर रही थी। पुलिस वाले धीरे धीरे सारे तहखाने में फैल गए। दिलावर खान का कहीं पता नहीं था।
संतोष को बहुत जल्द इसकी खबर हो गई। उसने भी मोर्चा संभाल लिया। लगभग आधे घंटे तक दोनों तरफ से गोलियां चलती रही। धीरे धीरे संतोष की पार्टी सुस्त होती जा रही थी। इस दौरान संतोष बुरी तरह जख्मी हो गया। आखिरकार जीत पुलिस की हुई और सारे बदमाश पकड़ लिए गए, लेकिन संतोष गायब था। उसकी तलाश बराबर जारी थी। तभी एक कमरे से गोली चलने की आवाज आई। हमीद कमरे की तरफ लपका, लेकिन फौरन ही वो बाहर निकल आया। क्या बात है, चीफ ने कहा। संतोष ने खुदकुशी कर ली, हमीद ने बताया। पुलिस ने सारे बदमाशों को पकड़कर गाड़ी में भर दिया और गाड़ी कोतवाली की तरफ चल दी। एक कार में हमीद, चीफ और बनर्जी बैठे थे। दिलावर खान न जाने कहाँ गायब हो गया, चीफ ने कहा। मालूम नहीं उसे जमीन निकल गई या आसमान खा गया, हमीद ने कहा। मैंने तो वैसा खौफनाक आदमी आज तक नहीं देखा। खैर, वो अगर यहां रह गया तो बचकर नहीं जा सकेगा, चीफ ने कहा। उसी रात को चीफ और हमीद फरीदी की कोठी में बैठे हुए कॉफी पी रहे थे। फरीदी का कुछ पता नहीं, चीफ ने कहा। कहीं वे दिलावर खान के पीछे ना लग गए हों, हमीद ने कहा। कौन जाने, देखिए कब वापस होते हैं, हमीद ने कहा। आज से दस साल पहले दिलावर खान के लिए सरकार ने दस हजार रुपए का इनाम रखा था, जो आज भी आज भी बदस्तूर कायम है। फरीदी उसे हासिल करने की जरूर कोशिश करेगा, चीफ ने बताया। जी हाँ जरूर, कमरे के बाहर से आवाज आई और फिर कदमों की आहट सुनाई दी। हमीद और चीफ ने सामने दिलावर खड़ा था। हैंड्स अप, हमीद ने पिस्तौल निकालकर कहा। दिलावर खान हंसने लगा। शाबाश मेरे लाल, दिलावर ताना मारते हुए कहा। सचमुच मैं तुम्हारी ही गोली का निशाना बनने की उम्मीद पर अब तक जी रहा हूं। चीफ और हमीद हैरत से मुंह खोले खड़े थे। उनमें इतनी हिम्मत भी नहीं रह गई थी कि मुंह से आवाज तक निकाल सकते। क्यों हमीद, मेरे एहसान का यही बदला है? दिलावर मुस्कुराकर बोला। अगर मैं आज तुम लोगों का रास्ता ना दिखाता तो तुम्हारे फरिश्तों को भी तहखाने का रास्ता नहीं मालूम हो सकता था। तो इसका मतलब है कि एक एहसान के बद, एहसान के बदले में एक भयानक खूनी को छोड़ दूं, चीफ ने कहा। अच्छा तो लीजिए, गुलाम हाजिर है, दिलावर जमीन पर उकड़ू बैठते हुए बोला। उसने अपना मुंह घुटनों में छुपा लिया था। हमीद ने बढ़कर उसके हाथों में हथकड़ियां लगा दी और बोला, आप यहीं ठहरिए, मैं पुलिस को फोन करता हूं। अरे अरे, दिलावर खान ने उठते हुए कहा। फरीदी, चीफ हैरत से बोला। अरे आप? हमीद देखकर दंग रह गया। फरीदी ने क्या कहा लगाया। घनी मूछें उसके पैरों के पास पड़ी हुई थी। भाई खुदा की कसम, कमाल कर दिया तुमने, चीफ ने उसकी पीठ ठोकते हुए कहा।
सब मोहब्बत है आपकी। तो क्या शुरू ही से दिलावर खान का रोल अदा कर रहे थे? चीफ इंस्पेक्टर ने पूछा। जी हाँ, अगर ये नहीं करता तो उस तहखाने तक पहुंचना मुमकिन नहीं था, फरीदी ने कहा। लेकिन ये सब आपने कैसे किया? हमीद ने पूछा। मैं कई रातों से नहीं सो सका, सख्त नींद लग रही है। इंशाअल्लाह कल सारी कहानी सुनाऊंगा, फरीदी ने जम्हाई लेते हुए कहा और सोने के कमरे की तरफ बढ़ गया। चीफ इंस्पेक्टर थोड़ी देर तक हमीद के साथ बैठकर बातें करते रहे। हमीद ने दूसरे दिन सुबह ही सुबह फरीदी के कान खाने शुरू कर दिए। वो सारी कहानी जानने के लिए बुरी तरह बेताब था। अरे भाई, तुम तो जान ही खा गए, फरीदी ने कहा। ये एक लंबी दास्तान है, कहाँ तक सुनाऊंगा। बहरहाल सुनो, मगर ये बताओ, पहले तिजोरी का राज बयान करूं या इस इस बार वाला जासूसी का तरीका बताऊं? नहीं, पहले मैं उस चीज के बारे में सुनूंगा जिसकी बदौलत ये सब कुछ हुआ है, हमीद ने कहा। अच्छा सुनो, शायद तुमने नाम सुना हो, यहाँ एक बहुत बड़े व्यापारी राम कुमार जी थे। मैं उनका नाम इतने आदर से इसलिए ले, ले रहा हूँ ताकि वे मेरे वालिद साहब मरहूम के गहरे दोस्तों में से थे। उन्नीस सौ चालीस में अचानक उनका दिवाला निकल गया। ये चीज बड़ी हैरत की थी। वो शख्स जिसके एक इशारे पर लाखों के वारे न्यारे होते थे, कौड़ी कौड़ी को मोहताज हो गया। ये सेठ अग्रवाल जो आज सारे शहर का रईस बना बैठा है, उनके यहाँ रहता था। उनका दिवाला निकलवाने में उसका बहुत बड़ा हाथ था। उसने चुपके ही चुपके अपना घर भर लिया। जिस वक्त राम कुमार जी का दिवाला निकला, उनके गुजर बसर के लिए सिर्फ थोड़ी सी जायदाद बाकी बची जो उनकी बीवी के नाम थी। इससे उनकी गुजर बसर होने लगी। उनका एक साल का बच्चा भी था। दिवालिया हो जाने के सदमे की वजह से वो ज्यादा दिन तक जिंदा नहीं रह सके। मरते वक्त उन्होंने एक वसीयतनामा लिखाकर अपने वकील के यहाँ रखवा दिया और ये हिदायत कर दी कि ये वसीयतनामा उस वक्त उनके बच्चे के हवाले किया जाए जब वो बालिग हो जाए, और अगर वो मर गया तो वसीयतनामा उनकी बीवी को दिया जाए। अगर उसकी भी जिंदगी वफा ना करे तो फिर वो वसीयतनामा उनके भतीजे संतोष के हवाले कर दिया जाए। यही संतोष जिसने कल रात खुदकुशी की है, ये राम कुमार जी का भतीजा था। बचपन ही से गलत संगत में पड़ जाने की वजह से वो बड़ा होकर अच्छा खासा बदमाश बन गया।
राम कुमार जी के इंतकाल के बाद उनकी बीवी और बच्चे की परवरिश उसी जायदाद के पैसे से होती रही। और हाँ, ये तो बताना भूल ही गया कि राम कुमार जी एक तावीज़ अपने बच्चे के गले में डाल गए थे, जिसके मुतल्लिक उन्होंने अपनी बीवी को हिदायत कर दी थी कि वो उसे उस वक्त खोलकर देखे जब बच्चा जवान हो जाए। दो तीन साल के बाद अचानक एक दिन राम कुमार जी की वकील ने उनकी बीवी को खबर दी कि उसके यहाँ चोरी हो गई। चोरी होने वाली चीजों में राम कुमार जी का वसीयतनामा भी था। उनकी बीवी बहुत परेशान हुई। जायदाद खुद उनके नाम थी, इसलिए उसके सिलसिले में किसी किस्म की वसीयत का सवाल ही नहीं रह जाता था। इस उलझन के तहत उन्होंने बच्चे के गले में पड़ा हुआ तावीज वक्त से पहले खोल डाला। इस तावीज के जरिए उन्हें पता चला कि वसीयतनामे में किसी खजाने का जिक्र था, लेकिन तावीज में लिखी हुई बात के हिसाब से वसीयतनामे को पढ़े बगैर खजाने का पता चलना मुश्किल था। उन्हें इत्मीनान हो गया कि बगैर उसके वसीयतनामे को चुराने वाला अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकेगा। उन्होंने तावीज बच्चे के गले से खोलकर एहतियात से रख दिया। चार महीने पहले की बात है कि अचानक एक दिन किसी ने उनके बक्से का ताला तोड़कर तावीज निकाल लिया। उनकी परेशानी की हद नहीं रही। वो मुझे जानती थी। एक दिन उन्होंने मुझे बुलवा भेजा और सारी बात बताकर मदद मांगी। राजकुमार जी की सारी मोहब्बतें याद आ गई। वे मुझे भी अपने बच्चे की तरह प्यार करते थे। मैंने उनकी बीवी से वादा किया कि मैं जरूर कोशिश करूंगा और उसी दिन से मैंने तहकीकात शुरू कर दी। कई दिनों के बाद पता चला कि वसीयतनामा सेठ अग्रवाल ने राम कुमार जी के कानूनी वकील के यहाँ से चोरी करवाया था। मैंने सोचा कि अगर कानूनी कार्रवाई करके उसे हासिल करने की कोशिश की तो कामयाब नहीं हो सकूंगा, इसलिए मैंने वो तरीका अपनाया। चूंकि चीज चोरी की थी इसलिए सेठ अग्रवाल ने भी पुलिस को बयान दिया कि उसकी कोई चीज चोरी नहीं की गई है। उसके बाद से मुझसे मुझे उस चीज की बहुत ज्यादा खोज हो गई कि आखिर सेठ अग्रवाल पर गोली किसने चलाई। उसी दौरान जब मैं जगदीश को बेवकूफ बनाने के लिए कार से उतर गया था, मुझे कुछ अनजान लोगों से दो दो हाथ करने पड़े। मैंने उन्हें और पुलिस को लड़ने में उलझा दिया और खुद पुलिस की गाड़ी लेकर फरार हो गया। मुझे लोगों की नजरों से छिपकर काम करने का अच्छा मौका मिल गया था। मुझे सबसे ज्यादा फिक्र उस चीज के पता लगाने की थी कि आखिर सेठ अग्रवाल के अलावा और कौन हो सकता है जो इस वसीयतनामे में इतनी दिलचस्पी ले रहा है। धीरे धीरे मुझे इसका एहसास होने लगा कि ये संतोष की हरकत है और उसी ने वो तावीज भी चुराया है, लेकिन वसीयतनामा हाथ ना लगने की वजह से बिल्कुल बेबस है।
चूंकि उससे इस चीज को उगलवाना था, इसलिए मैंने दिलावर खान का भेस बदला और सबसे पहले जो काम किया वो ये था कि वसीयतनामा अपनी तिजोरी से निकाल ले गया। उस दिन मुझे तुम पर बहुत हंसी आई थी जब तुम बरामदे में फैले हुए पटाखों पर उछल कूद कर रहे थे। वो मैंने इसलिए डाले थे कि जिस वक्त मैं वसीयतनामा निकालूं तो मुझे आने जाने वालों की आहट मिल सके। सबसे पहले तुम ही उन पटाखों का शिकार हुए। बात की कहानी तुम जानते ही हो। एक दिन मैंने संतोष को बुलाकर वो तावीज देख ही लिया। उसका नक्शा मेरे जहन में मौजूद था। उसके मुताबिक वो खजाना उसी मकान में एक जगह दफन है जहां राम कुमार जी की बीवी रहती है। अब जरा थकन दूर हो जाए तो मैं जाकर वो खजाना खुदवाने में उनकी मदद करूंगा। अब तुम ही बताओ कि मैंने वो वसीयतनामा चुरा कर अगर उसके हकदारों के पास पहुंचा दिया तो कौन सा जुर्म किया? अगर ये जुर्म है भी तो मैं उसे जायज समझता हूं। अच्छा तो ये बताइए फरीदी साहब कि आप इतने ताकतवर कब से हो गए हैं? हमीद बोला। अरे मियाँ, ये पूछकर क्या करोगे, ये सब राज की बातें हैं। एक अच्छे जासूस में ये सारी खसूसियत होनी चाहिए। संतोष ने तो खुदकुशी कर ली, अब इस केस में क्या होगा? हमीद ने पूछा। कुछ हो या ना हो, लेकिन मेरे पास इस बात का पूरा सबूत है कि सेठ अग्रवाल पर संतोष ही ने गोली चलाई थी और अब से तीन साल पहले उसने एक खून भी किया था। फरीदी ने खुलासा किया। अच्छा तो क्या आप इस वसीयतनामे का भी जिक्र करेंगे? क्या बेवकूफों की सी बातें करते हो? अब जबकि संतोष मर चुका है, इसकी जरूरत ही बाकी नहीं रहती। सेठ अग्रवाल में इतनी हिम्मत नहीं कि अब वो इस केस पर नए सिरे से रोशनी डाले, क्योंकि उसने वसीयतनामा गैर कानूनी तौर पर हासिल किया था, लिहाजा अब उसकी तरफ से कोई खटका नहीं रह जाता। अच्छा भाई, अब बस, क्या अब तक चाय नहीं बनी? दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें।